Hello ji, hope you are doing well. Myself Shanky Bhardwaj welcomes you on the YouTube channel. और आज हम पढ़ने वाले हैं इंटीग्रेशन। इंटीग्रेशन के बेसिक फॉर्मूलेज, तीन चीज़ें रहती हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट। सबसे पहले तो आपको फॉर्मूले ही पता होने चाहिए इंटीग्रेशन के। सेकंड, आपको इंपॉर्टेंट रिजल्ट्स पता होने चाहिए। एक्चुअली होता क्या है कि आपको अपने सिलेक्शन के अंदर सबसे स्पीड गेन करने के लिए, चाहे आप किसी भी एग्जाम की, किसी टीचिंग एग्जाम की तैयारी कर रहे हो या किसी और भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, तो आपको इंपॉर्टेंट रिजल्ट्स अगर आपको याद हैं तो आपको बहुत स्पीड गेन हो जाती है। तो आज की वीडियो में हम वही उसी के ऊपर काम करेंगे, ठीक है, कि इम्पोर्टेंट कुछ फॉर्मूले मैं आपको बताऊंगा, कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट रिजल्ट्स आपको बताऊंगा, क्योंकि स्पीड गेन करनी है तो डायरेक्ट रिजल्ट्स याद करने पड़ेंगे, ठीक है। और थर्ड वन is tricks, तो ट्रिक्स एज यूजुअल जैसा आपको पता है, ठीक है। तो सारी चीज़ें करेंगे स्टार्टिंग से। और आज ये फटाफट live, hope very very good evening, आप सभी लाइव आ चुके हैं, ठीक है। आ, देखेंगे पुनिया जी उसको भी, ठीक है। चलिए आज स्टार्ट करेंगे आपका इंटीग्रेशन। और एक्चुअली क्या था, डिफरेंशियल इक्वेशन के अंदर ना इंटीग्रेशन का यूज था। डिफरेंशियल इक्वेशन की वीडियो कल अपलोड होगी, ठीक है, उसके अंदर इंटीग्रेशन का यूज था, तो मैंने सोचा पहले कुछ ना कुछ इंटीग्रेशन का मैं आपको बता ही दूं, ठीक है। और टेंशन नहीं लेने का, हो जाएगा सिलेबस, ठीक है। आ, जल्दी अब थोड़ा अच्छा खासा भगवान जी की दया से, आप सबकी दुआओं से टाइम मिल रहा है, तो अब स्टार्ट हो रही हैं आपकी क्लासेस और अच्छे से ही आपकी क्लासेस स्टार्ट होंगी। अभी रियल एनालिसिस की एक या दो वीडियो और रहेगी, ठीक है, और एक मैट्रिक्स स्पेस की रहेगी ग्रेजुएशन पार्ट में। इसके बाद इंटीग्रेशन और डिफरेंशियल इक्वेशन के बाद इलेवन ट्वेल्थ आपका ऑलमोस्ट डन है। एक आधा छोटा मोटा क्वेश्चन है, जैसे एरिया अंडर the curve है, एक आधा क्वेश्चन बाकी है आपका, ठीक है। अदरवाइज आपका इलेवन ट्वेल्थ है ना, ग्रेजुएशन का रियल एनालिसिस की एक दो वीडियो आनी बाकी है बस, मैट्रिक्स स्पेस की एक वीडियो आनी बाकी है। उसके बाद फिर से ग्रेजुएशन का स्टार्ट करेंगे, या तो कॉम्प्लेक्स एनालिसिस, मॉडर्न एल्जेब्रा और लीनियर एल्जेब्रा। और कोशिश करेंगे, जैसा मैंने आपको कहा था कि आपका सिलेबस जल्दी से जल्दी कंप्लीट कराने की, तो टेंशन नहीं लेने की। आ, कुछ मैं कराऊंगा, कुछ लवी सर कराएंगे, ठीक है। तो उनको मैं ग्रेजुएशन का पार्ट भी दे रहा हूँ, क्योंकि जल्दी सिलेबस आपका कराना है, तो कुछ वो कराएंगे ग्रेजुएशन का पार्ट लवी सर। इलेवन ट्वेल्थ का भी कुछ जो छोटा मोटा मान लो कोई टॉपिक बच गया है तो इलेवन ट्वेल्थ का जैसे ट्रिग्नोमेट्री है वो लवी सर करा देंगे, ठीक है। और कॉम्प्लेक्स एनालिसिस या मॉडर्न या लीनियर अलजेब्रा में से एक मेन टॉपिक मैं उनको देने वाला हूँ, तो कुछ वो कराएंगे, कुछ मैं कराऊंगा, आपका सिलेबस बहुत जल्दी कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। और कर लेंगे, पीडीएफ देखते हैं, ठीक है। चलिए स्टार्ट करें आज की वीडियो आपकी। Very very good evening. और जितनी भी आपकी कमेंट्स हैं, मैं आपके ये कंप्लीट होने के बाद आपकी कमेंट्स लूँगा, तब तक आप पढ़िए, ठीक है।
ओके लेट्स स्टार्ट. भाई पीडीएफ देख लेंगे मेरे दोस्त। सबसे पहले कुछ बेसिक्स आपको पता होने चाहिए। व्हाट इज, बिल्कुल जीरो जीरो वाली बातें, जीरो लेवल की बातें क्या है। देखिए हम डिफ्रेंशिएशन पढ़ चुके हैं, डिफ्रेंशिएशन की ट्रिक्स पढ़ चुके हैं। एक्स की पावर तीन है, अगर हम एक्स की पावर तीन का डिफ्रेंशिएशन करते थे एक्स के रिस्पेक्ट में तो पावर आगे आ जाती थी और तीन में से एक घट जाता था, है ना, कि तो थ्री एक्स स्क्वायर बन जाता था। ओके, अब बात क्या है, इसको इंटीग्रेशन को एंटी डेरिवेटिव क्यों बोला जाता है? बहुत सारे लोग इसलिए बोलते हैं क्योंकि जब आ, जो डेरिवेशन डेरिवेटिव होने के बाद जो रिजल्ट आता है, अगर हम उसका इंटीग्रेशन करते हैं तो हमें सेम रिजल्ट देखने को मिलता है। देखिए जरा एक बार, तीन एक्स स्क्वायर का अगर मैं इंटीग्रेशन करता हूँ, इंटीग्रेशन करने का मतलब क्या होता है, जैसे एक्स की पावर एन का इंटीग्रेशन हम करते हैं, ठीक है, तो हम उसमें क्या करते हैं कि एक पावर ऐड करते हैं और जितना आता है पावर ऐड करने के बाद उसी से हम डिवाइड करते हैं और प्लस में कोई भी कांस्टेंट सी लगा देते हैं। कई एक ऐसी भी सिचुएशन होती है जिसमें सी नहीं लगती, उसके बारे में भी हम आ, करेंगे। हाँ बिल्कुल रहेंगे। Lt grade में आ, का सिलेबस जो है, देखो जो फिजिक्स के साथ कंबाइंड है वो अलग है, बट अदरवाइज ये Lt grade में, जीआईसी में या आ, आपका टीजीटी पीजीटी हर एक जगह पे देखो डिफ्रेंशिएशन इंटीग्रेशन सेम रहता है, टिप्स ट्रिक्स सेम रहती है, इसमें कोई एग्जाम टू एग्जाम वेरी नहीं करती चीज़ें, ठीक है। तो ये आप हमारा इंटीग्रेशन करने का तरीका रहता है, ठीक है। डिफ्रेंशिएशन करने का तरीका ये था x की पावर n का कि पावर आगे आ जाती थी, n x की पावर एक पावर घट जाती थी, ये हमारा डिफ्रेंशिएशन करने का तरीका था। तो पावर आगे आ गई तीन और एक पावर घट गई, तीन में से दो बन गया। अब इंटीग्रेशन करना है थ्री एक्स स्क्वायर का, तो हम क्या करते हैं कि पावर तीन तो एज इट इज, ये कांस्टेंट है, ये बात याद रखिएगा, अगर किसी कांस्टेंट कोई फंक्शन के साथ है तो आप उस कांस्टेंट को बाहर लिख सकते हो और फिर फंक्शन का आप इंटीग्रेशन कर सकते हो। ऐसे डिफ्रेंशिएशन में भी होता था, काफ़ी सिमिलर सिमिलर सी चीज़ें आपको देखने को यहाँ पर मिलेंगी, ठीक है। तो एक्स स्क्वायर का कितना हो जाएगा, पावर में एक ऐड हो जाएगा, दो में एक ऐड हुई तीन और बटे में तीन, तीन से तीन कटा एक्स क्यूब आ गया, ठीक है। वापिस तो कहने का देखो एंटी डेरिवेटिव देखने को मिला ना कि जिस चीज का हमने डिफ्रेंशिएशन किया था ये आया था रिजल्ट, उस रिजल्ट का इंटीग्रेशन किया तो वापस हमें सेम चीज देखने को मिलेगी जिसका हमने डिफ्रेंशिएशन किया था, एक्स क्यूब प्लस सी। कई बार ये सी लगाना इसलिए जरूरी है, कई बार मैं एग्जांपल दूंगा उससे आपको पता लग भी जाएगा कि सी लगाना क्यों जरूरी है, ठीक है। तो ये इसलिए इसको एंटी डेरिवेटिव बोला जाता है। अब छोटी छोटी बेसिक बातें आपको पता होनी चाहिए। बेसिक बातें क्या है, अगर आप वन का इंटीग्रेशन करते हैं तो वो कितना आता है एक्स, ठीक है, ये बात आपको पता होनी चाहिए। अगर आप एक किसी आर्बिट्रेरी कांस्टेंट का करते हैं ए का, तो क्या आ जाएगा ए एक्स प्लस सी, ठीक है। ये बेसिक बेसिक बातें जीरो लेवल की आपको पता होनी चाहिए ऑलरेडी, ठीक है। तो कोई भी पीछे ना रहे इसलिए मैं बिल्कुल जीरो से ही स्टार्ट करता हूँ हमेशा, ठीक है। क्लियर यहाँ तक।
ओके, ये देखिए जरा, अब इसी का एक example, why c is must, let's find out here कि डिफरेंशिएशन करना है हमें एक्स स्क्वायर प्लस टू का, तो एक्स स्क्वायर का हो गया टू एक्स और कांस्टेंट का जो डिफरेंशिएशन होता है वो जीरो होता है, ठीक है, और इंटीग्रेशन कांस्टेंट का एक्स साथ में ले लेता है, ठीक है। तो भाई देखो इस एक्स स्क्वायर प्लस टू का डिफरेंशिएशन किया टू एक्स, तो इसका अगर हम इंटीग्रेशन करें तो वापस यही आना चाहिए, इसलिए इसको एंटी डेरिवेटिव बोला गया। तो टू एक्स का आप देखो टू बाहर निकाल लेते हैं, एक्स का करते हैं, एक्स की पावर एक है, एक में एक पावर जोड़ते हैं तो पावर दो बनती है और दो से ही डिवाइड करते हैं, दो से दो कट जाता है, बचा कितना है एक्स की पावर दो प्लस सी। ये इसलिए सी लिखा जाता है बार बार क्योंकि अब देखो एग्जैक्ट तो वही नहीं आया ना कि एक्स स्क्वायर, ये हमारा रिजल्ट आया कि भाई एक्स स्क्वायर प्लस सी, ठीक है, पर था क्या चीज हमारे पास एक्स स्क्वायर प्लस टू, तो ये टू है यहाँ पे सी का काम कर रहा है, ठीक है, कांस्टेंट का काम कर रहा है, इसलिए हम सी यहाँ पर बार बार लगाते हैं अपने इंटीग्रेशन के अंदर, क्योंकि एग्जैक्ट वापस पहुंचने के लिए एंटी डेरिवेटिव बनने के लिए उसमें आपको सी इसलिए जोड़ना पड़ता है, ठीक है, ये बात आ, हाँ बिल्कुल लाइक करना तो बनता है। अरे जितना करा रखा है उतना कर लिया। मान लो आपका इलेवन ट्वेल्थ का मैंने ऑलमोस्ट नाइन्टी परसेंट आपका सिलेबस कवर है आपके एग्जाम का, क्या आप उस नाइन्टी परसेंट सिलेबस में से प्रैक्टिस कर चुके हो, निकल चुके हो? जितना करा रखा है उतना भी कर लोगे ना तो भी पचास परसेंट तो फिर भी आ जाएंगे, ठीक है। प्रैक्टिस आपको अलग से करनी पड़ेगी। अच्छा, और इम्पोर्टेंट और बेसिक सी बातें, ठीक है, वो भी देख लेते हैं। और इम्पोर्टेंट बात क्या है, हाँ सी की बात, ठीक है, सी जोड़ना जरूरी है। अच्छा, किस कंडीशन में सी नहीं जुड़ेगा वो वाली भी बातें बता देता हूँ। अगर मान लीजिए, देखिए आप सीधा अगर कोई फंक्शन का आप इंटीग्रेशन करते हैं तो आप उसमें कोई भी, यहाँ पे मान लीजिए इंटीग्रेशन करने के बाद कोई फंक्शन आया और उसके साथ में आप सी लगाते हैं, ठीक है। बट अगर यहाँ पे कोई ऐसा कोई फंक्शन दे रखा हो जिसका आपको इंटीग्रेशन करना है, अगर उसकी लिमिट आपको देखने को मिल जाए कुछ भी, जैसे one to minus one, minus one to one, कुछ भी आपको देखने को मिल जाए, ठीक है, तो उस केस में आप यहाँ पर प्लस को सी को ऐड नहीं करेंगे, ठीक है, कांस्टेंट को ऐड नहीं करेंगे, हम upper limit minus lower limit उसमें पुट करते हैं, ठीक है, एंटी डेरिवेटिव वो चीज़ें होती है। जैसे कि देखो जरा, एंटी डेरिवेटिव का मतलब अच्छे से क्लियर हो गया आपका, कुछ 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 और हो जाएगा, देख लीजिए। अब जैसे मान लीजिए इंटीग्रेशन करना है d d f x of कोई भी, मान लीजिए कोट इनवर्स एक्स का करना है, कोट इनवर्स एक्स।
आपको इसका क्या करना है, इंटीग्रेशन करना है, ठीक है। तो आप इसका डायरेक्ट, आपको पता है कि डिफ्रेंशिएशन जो होता है वो इंटीग्रेशन के आपस में एंटी होता है, तो इससे आप काट सकते हो और डायरेक्ट आपका आंसर क्या आता है कि cot inverse x plus c, ये डायरेक्ट कट जाएगा। बट उसके कटने की डिफ्रेंशिएशन इंटीग्रेशन आपस में कट सकते हैं, ठीक है। बट उस कटने की ना एक कंडीशन होती है कि उसको कंडीशन, अच्छा यूथ वाले को कर ले, DSSSB वाले को और कर लो जो पेपर है, ठीक है, और दो, दो हज़ार अठारह और इक्कीस के पेपर और कर लो। देखो आ, कोशिश है आशीष, ऐसी बात नहीं है कि मैं नहीं आना चाहता, अभी आपको कंटिन्यूसली वीडियो देखने को मिलेंगी आगे, ठीक है। गैप आ गया बट वो आ, लापरवाही की वजह से नहीं, कुछ इमरजेंसी मुझे भी हो जाती है मेरे दोस्त, और मुझे अपना कमिटमेंट याद है, आपकी सिलेक्शन की चिंता मुझे भी है, आप चिंता मत कीजिए, सिलेबस पूरा होगा, विद इन टाइम होगा और जल्दी ही मैं कराऊंगा आपका कंप्लीट, ठीक है। अभी दो मैंने और लवी सर ने आज वही स्ट्रेटजी बनाई थी दोनों ने मिलके, कौन कौन से चैप्टर कौन कराएगा, तो दो बंदे मिलके आपका चैप्टर करा, आपका सिलेबस कराने वाले हैं, तो पेपर वन और पेपर टू का दोनों का ही, तो जल्दी आपका सिलेबस हो जाएगा, ठीक है। बिल्कुल मैं मानता हूँ आप सब डिपेंड हो, मैं इसकी तहे दिल से शुक्रिया करता हूँ सपोर्ट करने के लिए, और मैं उसी सपोर्ट के लिए मैं अब आपको रेगुलर, आपको दोबारा बोलने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आपको रेगुलर वीडियोस जरूर देखने को मिलेंगी, ठीक है। चलिए पढ़ते हैं, ओके। तो भाई ये बात हो गई, ये कब कर सकता है, जब आपको यहाँ पर क्या है कोई फंक्शन मतलब x है, x जिसका x के रिस्पेक्ट में वन आ रहा है, ठीक है। यहाँ पे अगर टू एक्स होता, अब मान लो कि यहाँ पे हम कर रहे होते साइन टू एक्स, ठीक है, इसको हम मैं कर रहा होता इंटीग्रेशन, ठीक है, तो अब मैं यहाँ से इसको नहीं काट सकता, डिफ्रेंशिएशन से इंटीग्रेशन नहीं काट सकता, ठीक है। तो बात यहाँ पर रहती है x होना चाहिए जिसका x के रिस्पेक्ट में वन आ जाए, ये बात अपना ध्यान रखना है, ठीक है। अच्छा लिमिट आ जाए तो आपको वो भी नहीं करना, जैसे कि आप लिमिट आप पुट करोगे, अब मान लो कि जैसे कि टेन इनवर्स आ जाए और यहाँ पे वन बाई एक्स आ जाए, ठीक है। अब आप इसको डायरेक्ट नहीं काट सकते हो क्योंकि x नहीं है यहाँ पर, इसकी मान लो कोई भी माइनस इसकी लिमिट आ जाए कोई three pi by four to pi by four, ठीक है, तो आप डायरेक्ट नहीं काट सकते हो क्योंकि यहाँ पर x नहीं है, है ना, जिसका डिफ्रेंशिएशन वन आता है, अगर वो यहाँ पर होगा तो आप इसका इसको डायरेक्ट आप डिफ्रेंशिएशन से इंटीग्रेशन काट पाओगे, पर अब नहीं काट पाओगे आप, ठीक है, इस बात को ध्यान रखना। अब इसका tan inverse one by x का फिर आपको लिमिट पुट करनी होगी, सोल्व करने के बाद upper limit minus lower limit. बस बात इतना ध्यान रखना है कि जिसका आपको वन होता है डिफ्रेंशिएशन वो आपको करना है यहाँ पे, ठीक है, x होना चाहिए, कुल मिला के बात ये है।
एक्स होना चाहिए। यहाँ पर टू एक्स होता तो मैं इसको नहीं काट पाता। तो बेसिक सी बात मैंने आपको बता दी, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। आगे इंपॉर्टेंट फॉर्मूला मैं आपसे डिस्कस करता हूँ। इम्पोर्ट तीन ही चीज़ें डिस्कस करनी, इंपॉर्टेंट फॉर्मूले, इंपॉर्टेंट रिजल्ट्स और ट्रिक्स, ठीक है। आज की क्लास में इतना ही हम करेंगे जो आपके एग्जाम के लिए मोस्ट बेनिफिशियल रहेगी, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हो गया। हमने पढ़ा कि इंटीग्रेशन जो होता है वो डिफरेंशिएशन का बिल्कुल अपोजिट चलता है, बस सी की कंडीशन हमें ध्यान रखनी है, ठीक है। अब इंपॉर्टेंट फॉर्मूले आपको फटाफट रिवीजन करा देता हूँ, इतना कुछ खास है नहीं, सबको ऑलमोस्ट फटाफट एक बार याद हो जाएंगे, ठीक है, रिवीजन हो जाएगा सबका। ई की एक्स का डिफरेंशिएशन भी ई की एक्स होता है और ई की एक्स का इंटीग्रेशन भी ई की पावर एक्स होता है, ठीक है। इतना ध्यान रखिएगा, कांस्टेंट क्या है साथ में सी है, ठीक है। ए की पावर एक्स लोगे, इस, इसका अगर आप डिफरेंशिएशन करते हो, ठीक है, तो क्या आता है ए की पावर एक्स, और ए की पावर एक्स डी एक्स का इंटीग्रेशन करते हो तो क्या आता है ए की पावर एक्स लोगे। ये मैंने कुछ इस तरह से फॉर्मूले लिखे हैं कि आप बिल्कुल रिलेटेबल कर पाओगे डिफरेंशिएशन को और इंटीग्रेशन को, दोनों को पैरेलली आप देख पाओगे कि क्या बिल्कुल आपस में अपोजिट चलते हैं ये किस तरह से। देखिए, जिस चीज का हम डिफरेंशिएशन करके जो रिजल्ट आता है, अगर उसी रिजल्ट का हम इंटीग्रेशन करते हैं तो वही चीज मिलेगी जो हम यहाँ लेके चले थे। ये चीज दिखाने के लिए मैंने इस तरह से डिफरेंशिएशन और इंटीग्रेशन पूरी टेबल बनाई है आपकी। मोस्ट इंपॉर्टेंट 34, 33 फॉर्मूलेज है जो आपके लिए एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगे, ठीक है। एक फटाफट रिवीजन मैं आपको दे देता हूँ इनका। ओके, जैसे कि देखिए जरा, साइन एक्स प्लस सी है, ठीक है। साइन एक्स का जो डिफरेंशिएशन होता है क्या होता है कोस एक्स, तो जो रिजल्ट आया उसका अगर हम इंटीग्रेशन करते हैं तो वापस वही आना चाहिए जो हम लेकर चले थे, ठीक है। वो क्या आ गया साइन एक्स, यही लेकर चले थे हम, ठीक है। ओके, अब यहाँ पर मैं लेके चला हूँ ये बिल्कुल अपोजिट दिखाने के लिए, ठीक है। यहाँ पर मैं लेके चला हूँ, ध्यान रखिएगा, माइनस कोस एक्स, कोस एक्स नहीं लेके चला हूँ, माइनस कोस एक्स लेके चला हूँ, क्योंकि कोस एक्स का क्या होता है माइनस साइन एक्स होता है और एक माइनस माइनस क्या कर देता है प्लस कर देता है। तो माइनस कोस एक्स का डिफ्रेंशिएशन क्या होता है साइन एक्स होता है, तो इसका इंटीग्रेशन करेंगे हम साइन एक्स का, तो साइन एक्स का कितना आता है माइनस कोस एक्स आता है। तो बिल्कुल अपोजिट में चलते हैं ये चीजें, ठीक है। जो चीज आप यहाँ लेके चलोगे, ठीक है, जिसका भी आप डिफ्रेंशिएशन कर रहे हो लास्ट में वही चीज देखने को आपको मिलेगी, इसलिए इसको एंटी डेरिवेटिव कहा गया है। टेन एक्स का जैसे क्या होता है सीकेंट स्क्वायर एक्स, और सीकेंट स्क्वायर का इंटीग्रेशन करोगे तो वापस क्या आ जाएगा टेन एक्स आ जाएगा, ठीक है, प्लस में सी मस्ट है, ये बात ध्यान रखना, ठीक है।
ये बिल्कुल बेसिक बेसिक से फॉर्मूले हैं। माइनस, अब यहाँ पर मैं खाली कोट एक्स का डिफ्रेंशिएशन नहीं कर रहा हूँ, यहाँ मैं माइनस कोट एक्स का कर रहा हूँ, क्योंकि कोट एक्स का आप करते हैं तो माइनस कोसिकेंट स्क्वायर होता है, एक और माइनस लगा दिया तो प्लस आ जाता है, ये यहाँ पर प्लस का साइन, ठीक है, कोसिकेंट स्क्वायर एक्स। और इसका आप इंटीग्रेशन करोगे तो वही मिलना चाहिए जो आप लेके चले हो, वो है माइनस कोट एक्स। तो इस तरह से आपको ये सारे फॉर्मूले याद करने हैं, एग्जैक्ट इनका यूज होगा आगे जब प्रैक्टिस करेंगे। इस वीडियो में तो फॉर्मूले, रिजल्ट्स और ट्रिक्स की बात होगी, फिर प्रैक्टिस की भी बात होगी जब कभी दोबारा आपको डिटेल्ड में मैं कराऊंगा तो इन सबका एक एक एग्जाम्पल भी दूंगा, ठीक है। बिल्कुल मैं इस बात का ध्यान रखूंगा, कंटिन्यूटी कम हो जाती है इस चीज़ का, ठीक है। अभी करते हैं आगे, ओके। तो भाई ये फॉर्मूले आपको याद हो क्या, साइन, जैसे डिफ्रेंशिएशन का भी हमने पढ़ा है, साइन इनवर्स एक्स का क्या होता है, one upon one minus under the root one minus x square. अब जो रिजल्ट आया उसका ही हम करते हैं इंटीग्रेशन, तो हमें वापस क्या मिलता है, जो चीज़ हम लेकर चले थे साइन इनवर्स एक्स, यही देखने को मिला, ठीक है। अब यहाँ पर मैं लेके चला हूँ माइनस कोस इनवर्स एक्स, क्यों, अगर खाली कोस इनवर्स एक्स की बात करते हैं तो यहाँ पर माइनस होता है, कोस इनवर्स एक्स होता है माइनस, इसके आगे सिर्फ माइनस ऐड हो जाता है, बट मैंने यहाँ पे माइनस लगा दिया तो माइनस माइनस प्लस हो जाता है, ठीक है। आप इसका लेके चलेंगे इंटीग्रेशन तो माइनस कोस इनवर्स एक्स, ये देखिए यहाँ पर आपको ये दोनों चीज़ें सेम दिख रही होंगी, है ना। तो इन इसका मतलब है अगर आपके सामने रिजल्ट आता है d x under the root one minus x square, d x under the root one minus x square, तो आपके ऑप्शन में कोई भी आंसर हो सकता है, वो साइन इनवर्स एक्स भी हो सकता है, वो माइनस कोस इनवर्स एक्स भी हो सकता है। इन ये ऐसे ऐसे दो दो जोड़े सबके सेम रिजल्ट देंगे आगे, ठीक है, इसलिए ये याद रखिएगा। ओके जी, चलिए आगे देखते हैं। ऐसे ही टेन इनवर्स का है, टेन इनवर्स एक्स का हम डिफ्रेंशिएशन जानते हैं वन प्लस एक्स स्क्वायर, तो इस जो डिफ्रेंशिएशन का रिजल्ट होता है उसी का इंटीग्रेशन करते हैं और आपको सेम रिजल्ट देखने को मिल जाता है टेन इनवर्स एक्स, ठीक है। तो इसका इंटीग्रेशन क्या होगा, टेन इनवर्स एक्स होगा, ठीक है। अब यहाँ पे कोट इनवर्स एक्स के साथ वैसे ही कहानी है कि मैंने माइनस लिया है, क्योंकि अगर माइनस नहीं लेता तो मुझे यहाँ माइनस लगाना पड़ता, तो यहाँ माइनस लगाने का मतलब है माइनस माइनस यहाँ पे प्लस हो जाना, ठीक है। इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो आएगा माइनस कोट इनवर्स एक्स। कहने का मतलब वही है जो ऊपर मैंने आपको बताया कि दोनों तरह से काम कर, ये ये जो दोनों हैं इन दोनों का रिजल्ट सेम है, इसका ऑप्शन में ये भी आंसर देखने को मिल सकता है, ये भी देखने को मिल सकता है, दोनों सेम बात है। Tan inverse x plus c भी हो सकता है, minus cot inverse x plus c भी हो सकता है। ये फॉर्मूले आपको पता होने चाहिए भाई, ठीक है। ये।
ओके, ये सीकेंट, ऐसे ही सीकेंट इनवर्स डिफरेंशिएशन और इंटीग्रेशन, ये बिल्कुल फॉर्मूले इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। जैसे सीकेंट इनवर्स एक्स का होता है one upon x under the root x square minus one, ये किताबों में भी लिखे हुए हैं, आप याद भी कर सकते हो, आपको पीडीएफ मिल भी जाएगी। समझाने वाली चीज़ें करते हैं जो आपके लिए एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब देखिए यहाँ से समझाने का टॉपिक स्टार्ट करता हूँ मैं आपका। देखिए जरा फर्स्ट ट्रिक आपके सामने है, फर्स्ट कंसेप्ट, फर्स्ट टॉपिक। देखिए यहाँ से एक इंपॉर्टेंट रिजल्ट निकलता है। जैसे हम डिफरेंशिएशन करते हैं log x का, तो हम जानते हैं log x का जो डिफरेंशिएशन होता है वो वन बाई एक्स होता है, और वन बाई एक्स का उसी रिजल्ट का हम क्या करते हैं इंटीग्रेशन, तो वो क्या होता है log x होता है। इस बात को ना जरा ध्यान से देखिएगा, क्योंकि आने, आगे आने वाले जो ट्रिक्स, टॉपिक्स, कंसेप्ट्स, रिजल्ट्स हैं वो इसी चीज़ के ऊपर डिपेंड करते हैं। देखिए जरा इसका मतलब क्या है, ये जो नीचे है ना, नीचे क्या लिख रखा है एक्स, एक्स का जो डिफरेंशिएशन होता है वो क्या होता है वन होता है। एक्स का डिफरेंशिएशन क्या होता है वन होता है। इस कंसेप्ट को ध्यान रखिएगा। जब डिनोमिनेटर के अंदर, ठीक है, डिनोमिनेटर का जो डिफरेंशिएशन है अगर वो ऊपर दिया हुआ है तो हम क्या करते हैं कि लॉग ऑफ डिनोमिनेटर जो भी है, log of denominator, log of x है तो एक्स लिख दिया। यहाँ पर एक्स प्लस वन भी होता तो भी कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि x प्लस वन का भी डिफरेंशिएशन कितना है वन ही है मेरे भाई, है ना। तो आप क्या करते हैं इसका भी log x प्लस सी करते हैं। तो ये बात इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए, बहुत ज़्यादा बार यूज होने वाला है, आपके बहुत सारे क्वेश्चंस हम इससे सोल्व आउट करेंगे, ठीक है। करेंगे चेतन उसके बारे में बात, अभी एक बार थोड़ा मैथ पढ़ ले, ठीक है, फिर करते हैं उसके बारे में बात। देखिए तो ये पहला, पहली ट्रिक आपके सामने है कि नीचे फंक्शन दिया होगा और ऊपर उसका डेरिवेटिव दिया होगा, तो हम क्या करेंगे लॉग ऑफ नीचे वाला जो है डिनोमिनेटर वो एज इट इज लिख देंगे। यही हमारा कंसेप्ट है, यही हमारा रिजल्ट है जो अभी अभी लॉग एक्स से हमने निकाला है, ठीक है। देखिए इसकी प्रैक्टिस करा देता हूँ इस रिजल्ट की। देखिए जरा इस टाइप की, पहली, पहला आपके सामने है कि ये है, आपको बस ये देखना है ये क्या इसका डिफरेंशिएशन दे रखा है ऊपर, तो आप देखोगे वन का डिफरेंशिएशन जीरो होता है और एक्स क्यूब का डिफरेंशिएशन थ्री एक्स स्क्वायर होता है, तो इसका डिफरेंशिएशन ऊपर दे रखा है, तो फॉर्म तो वही बन गई कि ऊपर दे रखा होगा डिफरेंशिएशन उस फंक्शन का। जब ये फॉर्म बनेगी तो हम इसका आंसर क्या करेंगे डायरेक्ट कि लॉग ऑफ जो भी डिनोमिनेटर है वही हमारा आंसर होगा, ठीक है, प्लस सी। यही हमने जाना है पहला कंसेप्ट है ना, तो डायरेक्ट हम आंसर कर देंगे इसका लॉग ऑफ जो भी डिनोमिनेटर है one plus x cube plus c, ठीक है। कंसेप्ट से आंसर कैसे आता है वो भी सिखा देता हूँ। ट्रिक तो मैंने आपको बता दी, ट्रिक तो क्या है कंसेप्ट ही है, सारे कंसेप्ट ही होते हैं, ठीक है। ट्रिक तो बस ये है कि हम स्टेप खा लेते हैं एक दो और वो ट्रिक बन जाती है, है ना, ठीक है।
बिल्कुल देखो लाइक करना ज़रूरी है। और देखिए थोड़ा कंसेप्ट, फिर इसका कंसेप्ट क्या कहता है कि हम वन प्लस एक्स क्यूब को टी पुट कर लेते हैं, तो डिफ्रेंशिएशन करते हैं, वन का जीरो आ जाएगा, एक्स क्यूब का थ्री एक्स स्क्वायर हो जाएगा, टी का एक्स के रिस्पेक्ट में D T by D x हो जाएगा, एक्स को मैं इस तरफ ले आया, three x square d x हो गया, बराबर है डी टी हो गया। अब मैंने इस चीज़ को जो भी आपको गिवन था इसके अंदर पुट किया, तो three x square d x की जगह क्या लिख सकता हूँ, डी टी, मतलब three x square d x की जगह मैं क्या लिख सकता हूँ, डी टी लिख सकता हूँ, लिख दिया। और वन प्लस एक्स क्यूब की जगह मैं क्या लिख सकता हूँ, टी लिख सकता हूँ, लिख दिया। तो ये बच गया वन बाय टी, जैसे वन बाय एक्स होता है ऐसे ही वन बाय टी, तो वन बाय एक्स का इंटीग्रेशन होता है log x, ऐसे ही वन बाय टी का हो जाएगा integration log t plus c. अब टी की वैल्यू वापस पुट कर दिया हमने वन प्लस एक्स क्यूब। तो हमें ये पांच स्टेप करने की जरूरत नहीं है, एक दो तीन चार पाँच, छठे स्टेप में रिजल्ट आता है। हमें डायरेक्ट यही करना है, ये देखना है हमें कि नीचे वाले का अगर डेरिवेटिव ऊपर दे रखा है तो हम डायरेक्ट आंसर कर देंगे इसका, ठीक है। ऐसे जैसे ये आपको एक और एग्जांपल मैंने दे रखा है, जैसे x square plus three x plus seven, क्या इसका डिफ्रेंशिएशन ऊपर दे रखा है, तो आप कहोगे एक्स स्क्वायर का टू एक्स हो गया, ठीक है, थ्री एक्स का थ्री हो गया, सेवन का जीरो लिखने की जरूरत नहीं है। तो हाँ, इसका डायरेक्ट आप हमें रिजल्ट दे रखा है, तो हम सीधा आंसर देंगे इसका कि logarithm of x square plus three x plus seven plus c, ठीक है, log of denominator plus c, ठीक है भाई, क्लियर है यहाँ तक? बताओ। आईलेट्स, आईलेट्स I think islet होता होगा, islet integration logarithm algebraic trigonometric exponential, है ना। चलो देखेंगे, बात करेंगे उसकी भी, ओके। तो पहला कंसेप्ट ट्रिक समझ में आ गई आपको। चलिए इसी तरह के दूसरे, देखो मेन बात यही होती है, होते कंसेप्ट ही हैं, बस आपके सामने ट्रिक इसलिए प्रस्तुत की जाती है कि आपके ये सारे के सारे स्टेप खत्म हो जाएं, डायरेक्ट आप इस रिजल्ट पे पहुंच पाओ। और स्पीड भी वही गेन कर पाता है मेरे दोस्त जिसका, जिसको रिजल्ट्स ज़्यादा याद है। मुझे, मैं हमेशा आपकी जगह जब था तो ऐसा नहीं है कि मैं बहुत रट्टा मार स्टूडेंट में से था, मैं बहुत कंसेप्चुअल वाला बंदा था, मेरे को हर एक चीज़ का कंसेप्ट जानने की बहुत पड़ी रहती थी। टीचर बहुत परेशान रहते थे कि यार हद है, मान लो इसको कैसे होता है, तो वो आ, उंगली करने वाला बच्चा नहीं होता कि बताओ मुझे, तो मैं उन स्टूडेंट्स में से हुआ करता। तो इस कंसेप्ट सारे पता, वो सारी चीज़ें हैं, बट बात क्या थी, कंसेप्ट जानने के बाद फिर डायरेक्ट रिजल्ट आप याद रखते हैं तो वो चीज़ बहुत। अब जैसे इंटीग्रेशन है, अगर मैं हर एक कंसेप्ट कराने लगूंगा तो कम से कम पंद्रह से बीस दिन इंटीग्रेशन ले जाएगा। अब बट मैं ये चाहता हूँ कि एक बार थोड़ा थोड़ा इतना करा दूँ कि जब मैं प्रैक्टिस कराऊँ ना कि आपके एग्जाम से पहले हज़ार बारह सौ क्वेश्चन की मैं प्रैक्टिस करा दूँ जो आपके एग्जाम में आपका रिजल्ट निकाल दे, क्योंकि रिजल्ट सिर्फ इनसे नहीं निकलेगा, ठीक है, जो मैं करा रहा हूँ प्रैक्टिस से भी निकलेगा, पीवाईक्यू से निकलेगा, तो मैं दोनों कराऊंगा, पीवाईक्यू प्रैक्टिस सारी चीज़ें, तब जाके आपका रिजल्ट निकलेगा। और मेरे लिए रिजल्ट इंपॉर्टेंट अब की बार बहुत ज़्यादा है, है ना, तो इसलिए मैं आपको डायरेक्ट रिजल्ट दे रहा हूँ। जो जो पहला रिजल्ट आपको देखिए, दूसरा रिजल्ट क्या कहता है, अब की बार फंक्शन की पावर n होगी और साथ में उसका डेरिवेटिव होगा, ठीक है, फंक्शन की पावर n होगी और उसमें साथ में उसका डेरिवेटिव होगा। तो आपको सीधा रिजल्ट याद रखना है, आपको सीधा क्या करना है, जो फंक्शन दे रखा था जिसकी पावर n थी, ठीक है, उसकी पावर n प्लस वन करनी है अपॉन n प्लस वन करनी है, यही आपका डायरेक्ट आंसर होगा। जैसे कि देखिए जरा कंसेप्ट से भी बताता हूँ, ट्रिक से भी बताता हूँ। देखिए अगर ट्रिक की बात करें तो ट्रिक डायरेक्ट रिजल्ट कैसे देती है, ट्रिक ये कहती है कि एफ जिसकी जिस फंक्शन की पावर n और जिस इंटू उसका डिफरेंशिएशन है, तो जिस फंक्शन की बात चल रही है, ठीक है, जिसका डिफरेंशिएशन आगे दिया हुआ है, उस फंक्शन की पावर n प्लस वन करनी है और बटे में n प्लस वन करनी है। जैसे कि ये क्वेश्चन आपके सामने है, वन प्लस लॉग एक्स की पावर दो अपॉन में एक्स, इसका आपको इंटीग्रेशन करना है। तो देखिए जरा, ये एक फंक्शन है वन प्लस लॉग एक्स, ठीक है, कि इसका जो डिफरेंशिएशन होता है वन का जीरो हो जाएगा और लॉग एक्स का क्या हो जाएगा, वन बाई एक्स। तो ये दे रखा है वन बाई एक्स, है ना, वन बाई एक्स यहाँ पे हमें दे रखा है, वन का जीरो, तो फंक्शन के मल्टीप्लाई में उसका डिफरेंशिएशन दे रखा है, तो हम डायरेक्ट रिजल्ट लगा सकते हैं। डायरेक्ट रिजल्ट क्या कहता है कि उस फंक्शन की n प्लस वन करो, बोले तो फंक्शन जो है, जो कि है वन प्लस लॉग एक्स, इसका आप प्लस वन कर दो पावर में, प्लस वन कर दिया, टू प्लस वन कितना आ गया थ्री, तो जो पावर आई उससे डिवाइड कर दिया और प्लस में क्या लगाते हैं सी। तो डायरेक्ट आप रिजल्ट लगा सकते हो। आपको ये तीन चार कंसेप्ट, आप तीन चार लाइनें आपको लगाने की जरूरत नहीं है। कंसेप्ट कैसे कहता है, कंसेप्ट भी मैं आपको बता देता हूँ। देखिए हाँ, पीवाईक्यू करेंगे, बहुत जल्द करेंगे पीवाईक्यू स्टार्ट, ठीक है। आ, इस महीने में मैं कोशिश करूंगा आपका सिलेबस हो जाए, ठीक है, दस पंद्रह तारीख तक सिलेबस हो जाए आपका कंप्लीट, क्योंकि सिलेबस को दो टीचर्स में डिवाइड कर दिया है, तो अब मुझे है कि हाँ आपका सिलेबस हो जाएगा। आज जो ग्रेजुएशन का पार्ट है उसमें से जैसे तीन चार तीन चैप्टर इंपॉर्टेंट आपके, उनमें से दो मैं कराऊंगा, एक लवी सर कराएंगे, और ग्रेजुएशन का जैसे दो तीन टॉपिक बचे हुए हैं ट्रिग्नोमेट्री वगैरह, वो लवी सर कराएंगे। तो सिलेबस आपका लगभग विद इन वन मंथ जरूर हो जाएगा, टेंशन मत लीजिए। और फिर प्रैक्टिस ही प्रैक्टिस करेंगे हम, ठीक है। तो कंसेप्ट से क्या करते हैं, कंसेप्ट से ये करते हैं, जो भी फंक्शन है उसको हम टी के इक्वल मान लेते हैं, वन प्लस लॉग एक्स है, ठीक है, इसको हमने क्या मान लिया, टी मान लिया। तो आप यहाँ क्या कर सकते हो, कि इसका डिफ्रेंशिएशन हम करते हैं, जिसको भी टी मानते हैं, वन का जीरो हो गया, log x का one by x d x, मतलब d t by d x, जो डी एक्स था इस तरफ आ गया, ठीक है। तो यहाँ पर आपको देखने को मिल गया कि one d x upon x की वैल्यू क्या है, डी टी, बस वही हमने पुट कर दी, ठीक है। वन प्लस log x को क्या माना है, टी माना है, तो टी का स्क्वायर हो गया, ठीक है। D x upon x, d x upon x क्या वैल्यू है, d t, d x upon x की वैल्यू क्या है, डी टी पुट कर दिया। तो टी स्क्वायर का आप इंटीग्रेशन करते हो, जैसे एक्स स्क्वायर का करते हो, तो हम क्या करते हैं, जिसके भी रिस्पेक्ट में करते हैं, तो टी स्क्वायर का टी के रिस्पेक्ट में तो एक पावर ऐड हो जाएगी और उसी से हम नीचे डिवाइड कर देते हैं। तो बात वही है, टी अब वापस टी की वैल्यू पुट करते हैं, टी की वैल्यू क्या थी, वन प्लस log x थी, ठीक है, और इसका क्यूब था तो क्यूब किया, नीचे तीन। तो डायरेक्ट रिजल्ट याद करना है मेरे भाई, क्या रिजल्ट याद करना है डायरेक्ट, कि जब भी किसी फंक्शन की पावर n होगी और उसके साथ में उसका डेरिवेटिव दिया होगा, तो हम उस फंक्शन जिसकी पावर n है उसमें एक ऐड करेंगे और उसी से डिवाइड कर देंगे n plus one, ठीक है, बस इतना करना है और आपका आंसर आपके सामने। कॉम्प्लेक्स एनालिसिस से आते हैं, कम आते हैं। मैं देखो ग्रुप थ्योरी है, ग्रुप थिंग्स वगैरह है, मैं सिर्फ उतने कराऊंगा, देखो कंप्लीट क्वेश्चन नहीं कराऊंगा, मैं सिर्फ उतने कराऊंगा जो आपके एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। जैसे रियल एनालिसिस है, एक वीडियो और कराऊंगा तो आपके 90% रियल एनालिसिस के क्वेश्चन डन हो जाएंगे अगर आप पी वाई क्यू सोल्व करोगे तो, ठीक है। और 90% एक अच्छा रिजल्ट है यार, क्योंकि आ, मेरा मानना यह है 100% तो एग्जामिनर तो मैं हूँ नहीं कि 100% आए वही आए, ठीक है। तो अभी जैसे modern algebra, linear algebra, complex analysis, ये तीन इंपॉर्टेंट टॉपिक अभी रहते हैं, उनमें से दो मैं कराऊंगा, एक लवी सर कराएंगे, ठीक है। आपका कंप्लीट हो जाएगा जल्दी। समझ में आ गया भाई दूसरा कंसेप्ट आपको, दूसरी ट्रिक, ठीक है। अब कंसेप्ट नंबर थ्री पे चलते हैं, ट्रिक नंबर थ्री पे चलते हैं। देखिए जरा ट्रिक नंबर थ्री क्या कहती है। अब की बार आपको फंक्शन के अंदर एक फंक्शन देखने को मिलेगा, ठीक है। जैसे कि अब जैसे मैंने कहा ये तो क्या साइन एक्स बोल दिया, तो ये एक फंक्शन है, पर अगर मैंने कहा साइन की पावर ई की पावर एक्स, एक्स की जगह ई की पावर एक्स आ गया, तो ये फंक्शन के अंदर फंक्शन आ जाता है, है ना। तो इसको बोलते हैं कि जब फंक्शन के अंदर फंक्शन आएगा और साथ में उसका डेरिवेटिव दिया हुआ मिलेगा, तो हमें सिर्फ और सिर्फ इस फंक्शन का ही इंटीग्रेशन करना है, हमें सिर्फ इतनी बात ध्यान रखनी है। जैसे कि एग्जाम्पल से समझ में आएगा, देखिए जरा, हमें इंटीग्रेशन करना था e की power tan inverse x upon one plus x square d x, इसका हमें इंटीग्रेशन करना था। देखिए जरा, पहले तो ये देखिए क्या ये फॉर्म है, तो फॉर्म है भाई, फंक्शन है ई वाला, फंक्शन क्या है ई वाला है, और इस फंक्शन के अंदर एक और फंक्शन दे रखा है टेन इनवर्स एक्स, तो फंक्शन के अंदर फंक्शन दे दिया, ठीक है। साथ में क्या होना चाहिए, इसका जो फंक्शन है इसका डेरिवेटिव होना चाहिए, ये जो फंक्शन है इसका डेरिवेटिव होना चाहिए, मतलब टेन इनवर्स एक्स का डेरिवेटिव। टेन इनवर्स एक्स का डेरिवेटिव क्या कहता है, one upon one plus x square, तो दे रखा है, तो क्या ये फॉर्मेट दे रखा है ना, जब ये फॉर्मेट दे रखा है तो भाई हम इसका डायरेक्ट रिजल्ट निकालेंगे, और डायरेक्ट रिजल्ट क्या कहता है कि सिर्फ और सिर्फ इस फंक्शन का आपको इंटीग्रेशन करना है, मतलब e की पावर टेन इनवर्स एक्स का इंटीग्रेशन कीजिए, e की पावर टेन इनवर्स एक्स का e की टेन, e की power tan inverse x plus c, यही आपका आंसर होगा। तो इस तरह के क्वेश्चन आप बिना पेन चलाए कर सकते हो, ठीक है। वैसे तो इंटीग्रेशन के मैं इतने मोस्ट इंपॉर्टेंट रिजल्ट आपको करा ही दूंगा जब तक इंटीग्रेशन खत्म होगा, आप सारे ही रिजल्ट्स आपके मुजबानी होंगे और आप इंटीग्रेशन में भी सिक्सटी परसेंट क्वेश्चंस को बिना पेन चलाए कर लोगे अगर आपको रिजल्ट याद है तो, ठीक है। आ, सिर्फ और सिर्फ जो मैं करा रहा हूँ सिर्फ उससे नहीं होगा, ठीक है, आपको पढ़ना पड़ेगा, एनसीईआरटी आपको करनी पड़ती है। हाँ, जो ग्रेजुएशन का मैं कराऊंगा वो ऑलमोस्ट आपके लिए ग्रेजुएशन प्लस जो कराऊंगा उसके प्लस में उसकी जो प्रैक्टिस कराऊंगा, अगर आपने दोनों कर ली तो ग्रेजुएशन में से लगभग लगभग आपकी चीज़ें कवर हो जाएगी, ठीक है। आप बिल्कुल बीए मैथ्स में आप टीजीटी की तैयारी कर सकते हो छोटू, ठीक है। अच्छा, कंसेप्ट क्या कहता है, कंसेप्ट देख लीजिए, कंसेप्ट से कैसे करते हैं, कंसेप्ट से इस तरह से करते हैं। टेन इनवर्स एक्स को मैंने टी पुट कर लिया, टेन इनवर्स इसका डिफ्रेंशिएशन किया, डिफ्रेंशिएशन किया टेन इनवर्स एक्स का तो one plus one upon one plus x square, ठीक है, d t by d x इस साइड आ गया। तो बस वैल्यू पुट करनी है, ई की पावर टेन इनवर्स एक्स को क्या माना है, टी माना है, तो ई की पावर टी हो गया। अब ये जो वैल्यू है d x upon one plus x square, d x upon one plus x square, इसकी जगह क्या पुट कर सकता हूँ, डी टी पुट कर सकता हूँ। अब ई की पावर टी का आप जानते हो, इंटीग्रेशन हो या डिफ्रेंशिएशन, ई की पावर टी ही होता है, ई की पावर टी प्लस सी। तो आपको इसका नहीं करना, देखो जो चैन रूल था एक, है ना, जैसे पहले हम डिफ्रेंशिएशन वगैरह में पढ़ते थे कि इस तरह से करते थे कि भाई ई की पावर जैसे टू एक्स है, ठीक है, अगर मैं इसका डिफ्रेंशिएशन क्या करता तो ई की पावर टू एक्स है, ई की पावर टू एक्स और फिर इसका टू एक्स का टू में मल्टीप्लाई करता था, ये डिफ्रेंशिएशन की कहानी थी। और जब इंटीग्रेशन की कहानी हो तो e की पावर टू एक्स का e की पावर टू एक्स और जो टू एक्स है उसका टू डिवाइड में आ जाता है इंटीग्रेशन में, ठीक है, ये फर्क है डिफ्रेंशिएशन और इंटीग्रेशन के अंदर, ठीक है। तो पर यहाँ तो हमें आगे फंक्शन का जो फंक्शन के अंदर फंक्शन दे रखा होता है उसका हमें कुछ करना ही नहीं है, क्योंकि हमारा कंसेप्ट और ट्रिक यही कह रहा है, सिर्फ जो फंक्शन दे रखा है ना उसके अंदर फंक्शन दे रखा है उसको छेड़ो, ना उसका डेरिवेटिव दे रखा है उसको छेड़ो, सिर्फ जो फंक्शन है ई की पावर ये वाला है इसको एज it is लिखो, इसका इंटीग्रेशन कर दो। अब इसका इंटीग्रेशन करेंगे, e की पावर x का e की पावर x होता है, e की पावर t का e की पावर t होता है, तो डायरेक्ट आपका आंसर आ जाएगा। बताइए, तीन कंसेप्ट बता दिए हैं, इन तीन में अगर आपका कोई भी डाउट है तो आप पूछ सकते हो। इन तीन दोबारा से एक बार मैं आपको बता देता हूँ जो जो अभी तक हमने किया है, तीन टॉपिक्स, तीन कंसेप्ट्स मैंने अभी पढ़े हैं जो आपके एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। पहला कंसेप्ट हमने पढ़ा है जब डिनोमिनेटर के अंदर फंक्शन दिया हो, पहला हमने कंसेप्ट पढ़ा है जब डिनोमिनेटर में फंक्शन दिया हो और ऊपर उसका डेरिवेटिव दिया हो तो हम डायरेक्ट यूज करेंगे कि लॉग ऑफ डिनोमिनेटर वाला जो फंक्शन है वो। ये पहला है, इसका कंसेप्ट ये है, इसकी ट्रिक ये है, ये हमने पढ़ा है, ठीक है। तो डायरेक्ट रिजल्ट आपको याद रखना है, ये पहला रिजल्ट है। और दूसरे रिजल्ट की बात करते हैं। दूसरा रिजल्ट ये कहता है अगर फंक्शन की पावर n है और साथ में उसका डेरिवेटिव है तो हमें क्या करना है, उस फंक्शन की पावर में जिसकी पावर n है उसमें एक और जोड़ देना है n plus one और n plus one से ही डिवाइड कर देना है, इससे हमारा कोई लेना देना नहीं है। तो ये हमारा दूसरी ट्रिक थी, दूसरा कंसेप्ट था, ठीक है। तीसरा हमने ये देखा है कि फंक्शन के अंदर फंक्शन दिया हुआ मिलेगा और उसका डेरिवेटिव भी साथ में दिया हुआ मिलेगा। तो हमें क्या करना है, जैसे फंक्शन है e की पावर x, उस x के अंदर भी एक फंक्शन है tan इनवर्स x, तो फंक्शन के अंदर एक फंक्शन है और उसका साथ में डेरिवेटिव भी है, जो दूसरा फंक्शन दे रखा है इसका डेरिवेटिव भी दे रखा है one upon one plus x square. तो हमें इन दोनों का कुछ नहीं करना, सिर्फ इस फंक्शन का, मतलब e की पावर x का, सिर्फ इसका आपको इंटीग्रेशन करना है, आपका आंसर आ जाएगा। E की पावर x का e की पावर x होता है, इंटीग्रेशन भी और डिफ्रेंशिएशन भी। तीन ट्रिक्स, तीन टॉपिक्स आपके कवर हुए हैं, बेसिक कंसेप्ट से इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब बात करते हैं, देखो जो अभी तक मैंने पढ़ा है उसी के ऊपर बेस पे और फॉर्मूले भी आपके निकलते हैं। चलिए यहाँ देखते हैं आगे। टेन का आपको टेन एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है, log secant x plus c, या आप कह सकते हो minus log cos x plus c, ठीक है। अच्छा कैसे आता है, जो हमने कंसेप्ट अभी पढ़ा है ना उसी से आता है। देखिए टेन एक्स को हम क्या कर सकते हैं, साइन एक्स अपॉन एक्स। अब आप, मैंने माइनस से मल्टीप्लाई कर दिया बाहर भी अंदर भी, तो माइनस माइनस वैसे प्लस हो जाएगा, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो आप देखिए कि कोस एक्स का डिफ्रेंशिएशन होता है माइनस साइन एक्स, दे रखा है ऊपर, नीचे वाले का डिफ्रेंशिएशन ऊपर दे रखा है। तो आप क्या करते हैं, आप करते हैं जो ये माइनस है ये तो एज इट, ये डिफ्रेंशिएशन दे रखा है, ये माइनस एज इट इज, ठीक है। तो नीचे वाले का जब डिफ्रेंशिएशन ऊपर देते हैं तो लॉग ऑफ नीचे वाला लिख देते हैं, लॉग ऑफ कोस एक्स लिख दिया प्लस में सी, ठीक है, और ये माइनस एज इट इज. अब ये आप लिख सकते हो लॉग एम की पावर एन क्या होता है, एन लॉग एम होता है, मतलब पावर जो होती है ये वाली पावर बन जाती है, मतलब ये जो माइनस वन है ये जाके पावर बन सकता है। तो आप लॉग ये जो माइनस वन है यहाँ पे मल्टीप्लाई में, ये इसकी जाके पावर बन गया, माइनस वन हो गया। अब वन और इनवर्स का मतलब क्या है, वन बाई कोस एक्स, और वन बाई कोस एक्स का मतलब क्या है, सीकेंट एक्स। ये तो वैसे समझाने के लिए, बट डायरेक्ट याद आपको होना चाहिए कि टेन एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है मेरे दोस्त। टेन एक्स का इंटीग्रेशन होता है log secant x plus c या minus log cos x plus c, ये डायरेक्ट आपको पता होना चाहिए। आप सभी को नवरात्रों की हार्दिक शुभकामनाएं और आपको ईद भी मुबारक हो। सबकी तैयारी अच्छी चल रही है। हिंदी में क्वेश्चन लाया करो। अब इसका हिंदी में क्या करूं, क्या करूं, हे प्रभु, हे हरि राम कृष्ण जगन्नाथम, बताइए जरा क्या करूं इसमें हिंदी, सीकेंट एक्स को हिंदी में इंग्लिश में क्या करें, ठीक है। अच्छा आज बहुत स्लो लग रहा है, ठीक है, तो समझ में आ गया भाई यहाँ तक। तो कोटेक्स का ऐसे ही कोटेक्स का है, कोटेक्स को हम क्या लिख सकते हैं, cos x upon sine x लिख सकते हैं, और नीचे वाले का डिफ्रेंशिएशन है ऊपर, साइन एक्स का डिफ्रेंशिएशन होता है कोस एक्स, तो आप क्या करते हैं लॉग ऑफ नीचे वाला लिख देते हैं, लॉग ऑफ साइन एक्स लिख देते हैं, यही आपका कोटेक्स का इंटीग्रेशन है। और आप इसको minus log of cosecant x भी लिख सकते हैं, ठीक है, वही है, पावर आगे जाएगी बटे में आ जाएगी, वही सीन है, ठीक है। ऐसे ही सीकेंट एक्स और सीकेंट एक्स का क्या होता है, log of tan x plus secant x, ये सीकेंट एक्स का इंटीग्रेशन होता है। ये डिराइव्ड फॉर्मूला है इसलिए, और सारे के सारे डिराइव्ड उसी से हैं, इससे f dash x upon f x, इसी से सारे के सारे डिराइव्ड हैं। क्या आता है, log of f x plus c, सारे इसी से डिराइव्ड कर रखे हैं, ठीक है। जैसे ये वाला है सीकेंट एक्स का इंटीग्रेशन है तो log tan x plus secant x plus c है, ठीक है। तो आप क्या, हमने क्या किया, secant x plus tan x से मल्टीप्लाई किया, इसी से हमने डिवाइड किया, सीकेंट एक्स की आपस अंदर मल्टीप्लाई कर दी, तो सीकेंट की सीकेंट से सीकेंट स्क्वायर एक्स और सीकेंट की टेन की सीकेंट एक्स टेन एक्स, नीचे एज इट इज रखा। तो हमने देखा सीकेंट एक्स का क्या है, ऊपर दे रखा है differentiation secant x tan x और टेन एक्स का दे रखा है सीकेंट स्क्वायर एक्स, तो ऊपर दे, नीचे वाले का ऊपर दे रखा है, तो हम क्या करते हैं लॉग ऑफ नीचे वाला, तो लॉग ऑफ नीचे वाला हमारा आंसर आ गया, ठीक है। बस इसी तरह से सभी फॉर्मूले को डिराइव्ड किया गया। ऐसे ही कोसिकेंट एक्स का दे रखा है, कोसिकेंट एक्स का डायरेक्ट आपको याद रखना है क्या, log of cosecant x minus cot x या फिर log of tan x by two plus c, ये आपको डायरेक्ट याद करना है, कर वो उसी से रखा है। हमने क्या कोसिकेंट एक्स माइनस ये दे रखा था, इसको हमने minus cosecant x minus cot x से मल्टीप्लाई किया, उसी से डिवाइड किया, ठीक है, इसको अंदर मल्टीप्लाई कर दिया, कोसिकेंट स्क्वायर बन गया, यहाँ पे मल्टीप्लाई हुआ, बस हमें ये दे रखा है माइनस कोट एक्स का कोसिकेंट स्क्वायर एक्स और कोसिकेंट एक्स का minus cosecant x cot x, आपको दोनों चीजें दे रखी है, तो नीचे वाले का डिफ्रेंशिएशन ऊपर दे रखा है, तो आप लॉग ऑफ नीचे वाला एज इट इज पुट कर सकते हो, और वही मैंने लॉग ऑफ नीचे वाला एज इट इज पुट कर दिया। तो ये डिराइव्ड फॉर्मूले हैं, एग्जैक्ट आपको पता होना चाहिए, ठीक है।
आगे देखिए जरा, अब जैसे ये है, ये भी इंपॉर्टेंट रिजल्ट है, आपको ये डायरेक्ट फॉर्मेट ऐसा ही आपको देखने को मिलेगा कि इंटीग्रेशन ऑफ ई की पावर एक्स एक फंक्शन देखने को मिलेगा और साथ में उसका डिफ्रेंशिएशन देखने को मिलेगा और बीच में प्लस साइन होगा। पहले जो मैंने आपको कराया था ना फंक्शन के साथ डिफ्रेंशिएशन मल्टीप्लाई में था, अब की बार फंक्शन के साथ आपको देखो कितने क्वेश्चन आते हैं क्या आते हैं वो फिक्स नहीं है। DSSSB अपना पैटर्न कभी भी चेंज कर सकती है, ज़रूरी नहीं कि पहली बात तो ग्रेजुएशन का है ये भी मस्ट नहीं है, और ज़रूरी नहीं है कि इलेवन ट्वेल्थ का है ये भी मस्ट नहीं है, ठीक है। हो सकता है सिर्फ इलेवन ट्वेल्थ का आ जाए, ग्रेजुएशन का ना आए, ऐसा भी हो सकता है, ठीक है। और हो सकता है ग्रेजुएशन का आ, किसी चैप्टर से पहले जैसे रियल एनालिसिस से ज़्यादा क्वेश्चन आए थे, अब की बार उससे कम हो सकते हैं, और मान लो मैट्रिक्स स्पेस से बहुत ज़्यादा आए थे उससे अब की बार कम हो सकते हैं। तो ऐसे कोई फिक्स नहीं है कि इतने ही आएंगे, क्योंकि DSSSB ने अपना सिलेबस भी डिफाइन नहीं कर रखा है मेरे दोस्त, ठीक है। चलो देखेंगे भाई, ग्रुप थ्योरी भी देखेंगे। हाँ यार, तो देखो जैसे कि एग्जांपल मैंने लिया है ई की पावर एक्स, तो फंक्शन दिया होगा साथ में उसका डिफ्रेंशिएशन दिया होगा, तो डायरेक्ट आपको यही आंसर करना है कि फंक्शन दिया है ई की पावर एक्स, फंक्शन दिया है उसका साथ में डेरिवेटिव दिया है, साइन एक्स का क्या होता है कोस एक्स होता है, डिफ्रेंशिएशन साथ में दे रखा है, तो आपको डायरेक्ट क्या करना है ई की पावर एफ एक्स, जिसका भी ई की पावर एफ एक्स, ये आपका डायरेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो डायरेक्ट रिजल्ट याद रखने हैं, बहुत सारे इंपॉर्टेंट रिजल्ट हैं जो आपके एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आधा आधी स्पीड इसी से बच्चे गेन करते हैं, जितने आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट रिजल्ट्स याद होंगे आप बहुत जल्दी आप उनको कवर कर पाओगे, आपकी स्पीड में बहुत बढ़ोतरी हो जाएगी। और इंटीग्रेशन जैसा टॉपिक अगर आपको रिजल्ट्स याद हो तो ये मान लो कि बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स आपको हो जाते हैं, ठीक है। ग्रुप थ्योरी भी कराएंगे भाई, बिल्कुल आपकी बहुत जल्द होगी, ठीक है। इसके बाद वही है, इसके बाद एक डिफरेंशियल इक्वेशन की क्लास लेके मैं आपको ग्रेजुएशन का स्टार्ट करूंगा। एक तरफ मैं ग्रेजुएशन का स्टार्ट करूंगा, एक तरफ लवी सर ट्रिग्नोमेट्री इलेवन ट्वेल्थ का स्टार्ट करेंगे। तो जैसे एक दो चैप्टर मैं कराऊंगा, एक चैप्टर वो कराएंगे, तीन चैप्टर बाकी है, ग्रेजुएशन का कंप्लीट हो जाएगा। विद इन वन मंथ आपका सिलेबस हो जाएगा, ज़्यादा टेंशन नहीं लिया करते, ठीक है। ये फॉर्मूले आपको डायरेक्ट पता होने चाहिए भाई, मैंने लिख दिए हैं, अपना पीडीएफ डाउनलोड कर लेना और याद कर लेना इनका डायरेक्ट फॉर्मूला, ठीक है। Sine inverse x, tan inverse x, ठीक है। ये डायरेक्ट फॉर्मूला आपके बुक्स में भी है, और मैंने बस ये है कि बुक्स में अलग अलग जगह दिए होते हैं, साइटों पे अलग अलग पीडीएफ में होते हैं, तो आपको ये पूरी की पूरी एक पीडीएफ मिल गई है जो आपको डायरेक्ट आपको इसके रिजल्ट यहाँ से याद हो जाएंगे। तो इसको telegram group से डाउनलोड कर लेना इस पीडीएफ को, ठीक है। ओके, ये सारे आपको याद होने चाहिए। चलिए अब यहाँ से स्टार्ट होते हैं इंपॉर्टेंट रिजल्ट्स।
यहाँ से क्या स्टार्ट होते हैं, इंपॉर्टेंट रिजल्ट्स। जो मैं आपको कह रहा हूँ, देखो इंपॉर्टेंट फॉर्मूले आपने पढ़ लिए, ठीक है, फॉर्मूले आपके खत्म हो गए, ठीक है, ट्रिक्स मैंने आपको बता दी दो तीन चार, ठीक है। अब बात है इंपॉर्टेंट रिजल्ट्स की। अब आप इंपॉर्टेंट रिजल्ट्स को आप इनको ट्रिक का नाम दे लो या इंपॉर्टेंट रिजल्ट का नाम दे लो, मैं आपको फिक्स रिजल्ट्स बताने वाला हूँ जिनके बेस पे एग्जामिनर क्वेश्चन बनाता ही बनाता है, ठीक है। अगर आपको वो याद है ना, एग्जैक्ट फॉर्मेट आपको मैं दूंगा, उस फॉर्मेट के अंदर वो ए की वैल्यू चेंज कर सकता है, एन की वैल्यू चेंज कर सकता है, एम की वैल्यू चेंज कर सकता है, ठीक है। बट अगर आपको फॉर्मेट ध्यान है तो आप विद इन वन सेकेंड आप आंसर कर लोगे। ऐसे बीस रिजल्ट है इंटीग्रेशन में, वो टोटल टाइप ही पच्चीस होती है, बीस के मैंने रिजल्ट बना दिए हैं, तो इससे अलावा सिर्फ पांच टाइप रह जाएंगी आपकी। बीस रिजल्ट मैंने एग्जैक्ट ट्रिक्स बना दिए उनकी। ट्रिक तो क्या है, फाइनल रिजल्ट बता दिया कि अगर इस तरह का फॉर्मेट आएगा तो डायरेक्ट आंसर ये करना है। अब जैसे इस तरह से ही समझ लो, जैसे ये आपका पहला रिजल्ट है। अब one by a square sine square x plus b square cos square x, अगर हम इसको बाय कंसेप्ट करते हैं तो भाई कोस स्क्वायर से मल्टीप्लाई, कोस स्क्वायर से डिवाइड दो, तो आप वो कंसेप्ट सीखते हो और आप उसको लेंथ ही बना देते हो, ठीक है। तो हमें क्या करना है, हमें डायरेक्ट रिजल्ट याद करना है, ठीक है, कि इस जब इस फॉर्मेट में ए और बी की वैल्यू चेंज हो सकती है, इस फॉर्मेट में और कुछ भी तिगड़म नहीं हो सकता। कई बार हो सकता है खाली बी स्क्वायर दिया हो, तो अब मान लो यहाँ पे तीन दिया हो, तो मैं तीन गुण इंटू थ्री इंटू वन कर लूंगा और वन को मैं sine square x plus cos square x put कर लूंगा। तो ये फॉर्मेट बनाया भी जा सकता है, ठीक है। तो ये फॉर्मेट आपको डायरेक्ट रिजल्ट याद होना चाहिए मेरे दोस्त। क्या है कि one upon a square sine square x plus b square cos square x, इसका क्या होता है वन बाई ए बी। देखो कई बार इनका इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंस क्या है, हो सकता है आप ये कहोगे सर बहुत सारे रिजल्ट्स हो गए, बहुत सारे फॉर्मूले हो गए, मेरे भाई टॉप करना पड़ता है तब आज के टाइम पे सिलेक्शन है। और टॉप कर वही बंदा करता है जो जिसके रिजल्ट्स बहुत अच्छे याद हों, जिसको उन रिजल्ट्स की प्रैक्टिस भी वो कर चुका हो, तो आपको वो रिजल्ट्स याद रह जाएंगे। एग्जैक्ट आप इसका रट्टा मारोगे नहीं रहेंगे, आप प्रैक्टिस करोगे साथ में, मैं सारे रिजल्ट की प्रैक्टिस कराऊंगा, मैं अपनी जगह पे अपनी जितना मैं बेस्ट कर सकता हूँ वो कराऊंगा, ठीक है। और अब मैं तो करा दूंगा, बात यह है कि आपको भी वो करना है, ठीक है, प्रैक्टिस अपनी वैल्यूज रख के। अब जैसे मैंने ये वाला आपको आंसर बता रहा हूँ कि भाई इस रिजल्ट का डायरेक्ट आंसर ये है, ठीक है। अब ये फिक्स है, ये कभी नहीं बदल सकता, ठीक है, बस ए बी की वैल्यू चेंज हो सकती है। अब हो सकता है कि आपको एग्जाम में जब बैठे हो वो पूरा ध्यान ना आए, पर हो सकता है वन बाई ए बी ध्यान आ जाए कि हाँ यार जब इस तरह के क्वेश्चन आता था तो स्टार्टिंग वन बाई ए बी से होती थी, पूरा ध्यान ना रहे, और वन बाई ए बी से ही क्या पता आपको आंसर मिल जाए चारों ऑप्शनों में कि वन बाई ए बी की मल्टीप्लाई सिर्फ इसमें ही दिख रही है, तो उसी को मैं टिक करके आगे चल पड़ूंगा। इसलिए आपके रिजल्ट बहुत इंपॉर्टेंट है मेरे दोस्त, ठीक है। देखो जरा, अब जैसे इसका एग्जाम्पल मैंने दिया है कि ए स्क्वायर की जगह नाइन लिया है, बी स्क्वायर की जगह सोलह लिया है, क्योंकि ये स्क्वायर है, इजीली नंबर, इजी नंबर है, मुझे नौ और सोलह ज़्यादा पसंद आते हैं, ठीक है। तो एक ए स्क्वायर की जगह नौ ले लिया, बी स्क्वायर की जगह सोलह ले लिया। तो क्या है one by A B, A B ये है ए स्क्वायर की वैल्यू, ये है बी स्क्वायर की वैल्यू, ठीक है। तो हमें इनमें से ए निकालना है, ए कितना तीन और बी कितना चार, तो तीन चौक बारह। जिस ऑप्शन में एक बटा बारह स्टार्टिंग में लिखा होगा उसी पे टिक करके मैं आगे चल पड़ूंगा, ठीक है। अगर सब में वन बटा ट्वेल्व लिख रखा है तो फिर आपको tan inverse A by B, A by B बोले तो तीन बटे चार टेन एक्स प्लस सी। तो इस तरह से आपको इंपॉर्टेंट रिजल्ट ध्यान रखने हैं, मैं वही बता रहा हूँ, ये इंटीग्रेशन जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट रिजल्ट्स के ऊपर बेस है। अगर आपको रिजल्ट्स ध्यान है तो आप with in five to ten second आप आंसर क्लिक कर लोगे। मिसलेनियस का लास्ट वाला एग्जाम्पल है भाई, ये तो मुझे नहीं पता कौन से मिसलेनियस का लास्ट वाला एग्जाम्पल है, तो आप कुछ भी कर सकते हो, इसकी ए और बी की जगह कहीं से भी वैल्यू पुट कर सकते हो, ठीक है। नहीं डायरेक्ट दिखेगा चेतन तो हम क्या करते हैं कि इसको बनाते हैं। जैसे ये मान लो कि यहाँ पे आपको सिर्फ सोलह, यहाँ पे सिर्फ पाँच देखने को मिल जाए, चार देखने को मिल जाए, तो उस चार को बनाओ फिर फोर इंटू वन सोच के वन को पुट कर दो, cos sine square x plus cos square x, उसको बना लो, कोई दिक्कत नहीं है, बनेगा, वहां से बन जाएगा। फिर ये अंदर मल्टीप्लाई होके तब बनेगा, बनेगा, फॉर्मेट बन जाएगा, ठीक है। तो ये पहला रिजल्ट था जो आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। एक मैंने पूरी सीरीज बना दी है मोस्ट इंपॉर्टेंट रिजल्ट्स की। अगर आप इस सीरीज को पूरे एग्जाम्पल भी दूंगा, ऐसा नहीं है कि एग्जाम्पल नहीं दूंगा, डायरेक्ट रिजल्ट को याद करने के लिए आपको एग्जाम्पल की भी जरूरत होगी, वो एग्जाम्पल भी समझाऊंगा, पर डायरेक्ट रिजल्ट याद कर लोगे। पच्चीस टाइप्स होते हैं, बीस टाइप के रिजल्ट्स मैं आपको बता दूंगा, ऑलमोस्ट पांच टाइप के रह जाएंगे बस। देखिए जरा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट रिजल्ट है, आपको इस फॉर्मेट में आपको रिजल्ट देखने को मिलेगा, e की power m x sine n x d x. क्या वेरी कर रहा है, एन और एम वेरी कर रहा है, और फॉर्मेट सेम रहेगा, e की power m x sine n x d x, ठीक है। तो आपको क्या करना है, जो पहले लिखा हुआ है e की power m x as it is upon में m square plus n square. M क्या है, e की पावर x के आगे जो लगा, लगा हुआ है, और एन क्या है, साइन के x के आगे जो लगा हुआ है। तो सिर्फ इससे भी आंसर आपका क्लिक कर सकते हो, आपके जिस ऑप्शन में भी m square plus n square का ऑप्शन होगा उसी का आप आंसर क्लिक करके आगे चल पड़ोगे। अगर सब में सेम होगा तो भाई पूरा आपको याद रखना पड़ेगा कि m sine n x minus n cos n x plus c. इसका मैं आपको एग्जाम्पल देता हूँ, देखिए जरा।
ये एग्जाम्पल है आपके नीचे, देखिए e की पावर एम एक्स की जगह लिखा लिखा है e की power two x, sine n x की जगह लिखा हुआ है साइन थ्री एक्स। इस तरह का क्वेश्चन आपको सामने को देखने को मिलेगा। तो आपको सबसे पहले ऑप्शन क्लिक करने के लिए आपको क्या करना है, जो m है और n है इनका स्क्वायर देखना है। दो का स्क्वायर चार, तीन का स्क्वायर नौ, नौ और चार तेरह। जिस ऑप्शन में भी ई की नीचे तेरह लिखा हुआ मिलेगा वही आपका आंसर होगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ से कुछ कटने पिटने वाली बातें नहीं निकल कर आती हैं ऑलमोस्ट, ठीक है। और फिर ये एज it is ये देखने को मिलेगा, ये तो एज it is आएगा और नीचे इनका स्क्वायर आएगा। हो सकता है ये वाली चीज़ सिर्फ चार में से एक ही ऑप्शन में हो, तो आप डायरेक्ट क्लिक करके निकल लोगे। फिर नहीं है तो मेरे दोस्त फिर ये पूरा ध्यान होना चाहिए। कैसे, पहले में ऐसे करना है एम एन एन एन, ठीक है, पहले एम और एन है फिर एन और एन है, बस इतनी सी बात है, ठीक है। तो एम है ये वाला, ये जो एक्स के सामने है ये एम हो गया two sine n x, n तो वही है साइन थ्री एक्स, फिर कोस थ्री एक्स, बस यहाँ पर एन की वैल्यू आ जाती है ये वाली, ठीक है। तो आपको इस तरह के इंपॉर्टेंट रिजल्ट है जो आपको याद रखने हैं। सबका एक एक एग्जांपल मैं दे देता हूँ जो आपकी स्पीड बहुत हद तक बढ़ा देंगे। देखिए आगे, e की power m x cos n x, वो साइन का था ये कोस का है, दो ही पैटर्न बनते हैं साइन के और कोस के, फर्क सिर्फ इतना है, वही सारी चीजें चल रही हैं, फर्क सिर्फ एक प्लस का और माइनस का है। उसमें एक माइनस था, इसमें प्लस है, उसमें आगे साइन था, इसमें पीछे साइन है, मतलब आपस में ये इंटरचेंज्ड है। ये और प्लस माइनस का आपको फर्क है, उसमें माइनस था इसमें प्लस है, और सेम है वही एम स्क्वायर माइनस तीन का स्क्वायर नौ और दो का स्क्वायर चार, नौ और चार तेरह नीचे आएगा, जो यहाँ लिखा होगा एज it is आएगा, सेम है, बस इतना सा फर्क है, ठीक है, कि साइन और कोस को आपस में इंटरचेंज किया गया है। ये इंपॉर्टेंट रिजल्ट आपको पता होना चाहिए, ठीक है भाई। अनु अनुराधा सर मैंने DSSSB का 2014 का पीवाईक्यू किया था सर, आपकी ट्रिक का डायरेक्ट रिजल्ट था। देखो रिजल्ट अनु, मैं सच्चाई बताता हूँ कि जो रिजल्ट होते हैं वो बहुत काम आते हैं। अच्छा जो क्वेश्चन आप सोल्व कर लेते हो उनका भी रिजल्ट याद रखा करो, उनका भी आंसर याद रखा करो, क्योंकि मैं ये मानता हूँ जब जब प्रैक्टिस करने बैठते हैं ना एग्जाम के टाइम पे रिजल्ट बहुत इंपॉर्टेंट यूजफुल रहते हैं, क्योंकि वो आपको ऑप्शन क्लिक करवाने में बहुत इंपॉर्टेंट रोल निभाते हैं, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, ये अगला रिजल्ट आपके सामने है, ये पेश कर रहा हूँ, देखिए दो हो गए वो। अच्छा ए ई की power m x, A B C D, चार आपको ये आर्बिट्रेरी कांस्टेंट मिलेंगे, इनकी वैल्यू कुछ भी हो सकती है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ कुछ भी हो सकती है, माइनस की भी हो सकती है, प्लस की हो सकती है, कुछ भी हो सकता है, ई की पावर एम एक्स, ठीक है। तो ये ऊपर और नीचे आपको सेम देखने को मिलेगा। जब इस फॉर्मेट के अंदर आपका क्वेश्चन आएगा तो आपको क्या करना है, सबसे पहले तो यही करना है।
B by D x. अब बी बाई डी करके चलना कि जिस ऑप्शन में ये होगा सबसे पहले उसको आंसर कर देंगे, ठीक है। जैसे कि ये है, ये वाला, ये बी है, ये डी है, तो सबसे पहले देखना कि जिस ऑप्शन में तीन बटे पाँच एक्स है उसको डायरेक्ट आप टिक करो और वहां से भागते हुए चलो भाई कि इतना आंसर क्लिक किया और भाग चले, जब इस फॉर्मेट के अंदर क्वेश्चन आएगा, ठीक है। और अगर तीन बटा पाँच एक्स सब में है तो भाई थोड़ा सा और आगे, one by m, one by m क्या है, ई की पावर एम। अब यहाँ पर ई की पावर क्या है, वन इंटू एक्स लिख सकते हो, तो वन बाय वन कोई फर्क नहीं पड़ता। फिर इनका डिटर्मिनेंट निकालते हैं हम, क्या निकालते हैं, डिटर्मिनेंट निकालते हैं। कैसे निकालते हैं, A D minus B C, A D minus B C ऐसे करते हैं। जैसे ये ए है, ये डी है, ए डी पाँच दूनी दस में से तीन तिया नौ, तो दस में से नौ गया एक आ गया, ठीक है। अपॉन में सी डी, सी डी बोले तो तीन पंजे पंद्रह, तो एक बार यहाँ पर देख लो, हो सकता है यहीं तक आपका खत्म हो जाए, ठीक है। या फिर मैं तो ये मानता हूँ सबका अपना अपना दिमाग है, अगर मेरे सामने इस तरह का क्वेश्चन आता तो मैं सबसे पहले ये देखता कि बी बाई डी किस में है, ठीक है। दूसरा मैं ये देखता कि लोग के अंदर नीचे वाला पोर्शन होना चाहिए, लोग के अंदर डिनोमिनेटर होना चाहिए, लोग के अंदर डिनोमिनेटर होना चाहिए। मैं ये दो चीजें सबसे पहले देखता क्योंकि ये अनचेंजेबल है, इनको हम चेंज नहीं करने वाले, ठीक है। तो कैलकुलेशन में बाद में देखता कि हाँ डिटर्मिनेंट निकालना है नहीं निकालना है, कि जिन ऑप्शनों में मेरी ए हो सकता है इसी से आंसर आ जाता, हो सकता है अब ये सेम है तो इसको देखता मैं, हो सकता है आंसर आ जाता, दोनों सेम है तब मैं इसको डिटर्मिनेंट वाली चीज को निकालता, A D minus B C को जो कि वन है अपॉन सी डी तीन पंजे पंद्रह। तो इस तरह से आपको आंसर करना होता है। एग्जामिनर आपको ऐसा नहीं है आपसे वो ऑब्जेक्टिव एग्जाम ले रहा है, वो आपसे सब्जेक्टिव एग्जाम नहीं ले रहा, तो वो आपको ऐसे ही क्वेश्चन देता है जो डायरेक्ट रिजल्ट बेस है, और आपने अगर डायरेक्ट रिजल्ट याद कर लिए तो समझ लीजिए आपका काफ़ी हद तक चीज़ें क्लियर हो जाती हैं, ठीक है। तरुण अभी ऐसा है कि आर डी शर्मा के अंदर हो सकता है कि आपको जेई के क्वेश्चन आपको हाथ लग गए हों, ठीक है। मैंने आप आपके एग्जाम के लेवल के चीज़ें कराई हैं, ठीक है। और आर डी शर्मा में जेई के भी क्वेश्चन है, मेंस के भी क्वेश्चन है, तो भाई सारे तो सोल्व नहीं होंगे, आर डी शर्मा कंप्लीट सोल्व। देखो मैं ऑनेस्टली बोलता हूँ कि मैं जो करा रहा हूँ वो सब कुछ नहीं है, वो मोर देन एनफ नहीं है, ठीक है। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं कि हम जिस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं क्या उसमें उस, उन चीज़ों का बेनिफिट होगा, तो जो मैं करा रहा हूँ ये सौ परसेंट बेनिफिशियल आपको होंगी, ठीक है। इस बात की मैं गारंटी देता हूँ, ये बेनिफिट्स 200% हो मिलेगा आपको बेनिफिट, पर इसी से 100% चीजें हो जाएंगी नहीं है। कोई भी ऐसा बंदा नहीं बना यार जो 100% करा पाए, क्योंकि बात क्या है ना कि एग्जामिनर की सोच अभी, अ, हम एग्जामिनर नहीं है, एग्जामिनर ने थोड़ा सा लेवल बढ़ाया या घटाया, वो चीज़ें वेरिएशन करती है। हो सकता है एक आधा क्वेश्चन अब 100 में से वो जेई का भी डाल दे, ठीक है, ऐसा भी हो सकता है बाय लक। तो 100% चीज़ें नहीं चलती हैं मेरे दोस्त, ठीक है। चलो भाई अभी आगे पढ़ते हैं फिर। आ, तो अगला रिजल्ट आपके सामने है, ये दो ई की पावर एक्स का हो गया, ये दो रिजल्ट आपके सामने है, इनको एक बार ध्यान से देखिएगा। देखिए देखिए ये दो रिजल्ट आपको इम्पोर्टेंट है, ये a plus b sine square x, a plus b cos square x, इनमें स्क्वायर है, ठीक है, a plus b sine square x, a plus b cos square x. जब इस तरह का रिजल्ट आपको देखने को मिलता है तो आपके सामने ये डायरेक्ट रिजल्ट होता है। वही है, स्टेप्स में याद रखूंगा मैं इनको, ठीक है। इनमें फर्क इन चीज़ों का है, इसमें क्या होता है, वन बाय नीचे वाला ए प्लस बी आता है, ठीक है, और फिर वही ऊपर under the root a plus b upon a, वही सेम रिपीट होगा टेन के साथ भी a plus b upon a plus में कांस्टेंट। इसमें क्या है, इसका उल्टा चलता है, वन बाय ए वही ऊपर जाएगा a, a upon a plus b वही अंदर रिपीट होगा a upon a plus b under the root tan x. Steps में ध्यान रखना है कि इनके रिजल्ट्स के स्टेप्स क्या है। अगर मेरे सामने कभी ऐसा क्वेश्चन आया, जैसे देखो नौ प्लस सोलह साइन स्क्वायर एक्स, ठीक है, सबसे पहले मैं जो चेक करूंगा इस रिजल्ट के अंदर वो देखो ये वाली जो चीज है ना मेरे दोस्त, अब ये आप ध्यान से देखो कि इसके अंदर ना चेंज हो सकता है, आपस में ये कटपिट सकते हैं, तो मैं उस चीज को सबसे पहले ध्यान देता हूं जो कटपिट नहीं सकती, जो अनचेंज्ड है। और वो क्या है, देखो यहाँ ये वाली जो टर्म है वो इससे नहीं कटने वाली, ये जो आपका देखने को मिलेगा under root a plus b upon a, मतलब सोलह और नौ पच्चीस, पच्चीस बटे में नौ मतलब पाँच बटे तीन, ये देखूंगा मैं पाँच बटे तीन एक्स, ठीक है, कि जिस ऑप्शन में पाँच बटा तीन एक्स होगा मैं उस पर क्लिक करके आगे चल पड़ूंगा, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि रिजल्ट में भी कौन सा स्टेप आपको देखना है ये भी आपको स्मार्टली सोचना पड़ेगा, ठीक है, तभी आप उस रिजल्ट पे क्लिक कर पाओगे, ठीक है। तो one by a plus b बोले तो नौ और सोलह पच्चीस, under the root a plus b, पच्चीस का अंडर द रूट पाँच और ए नौ का अंडर द रूट तीन, तो ये आपस में कट सकते हैं, तो एक बटे पंद्रह tan inverse five by three tan x. इसलिए मैं कहता हूँ कि स्मार्टली थोड़ा चलना पड़ेगा, चीजें बड़ी नहीं है, ठीक है।
भैया अपनी बीपीएससी की गाइडलाइंस देख लो अमृता, मुझे बीपीएससी गाइडलाइंस, मैंने कभी बिहार का कोई एग्ज़ाम दिया नहीं, जो मुझे उसकी गाइडलाइंस, हर एक बोर्ड की अपनी अपनी गाइडलाइंस अलग अलग होती हैं, तो अपना नोटिफिकेशन देख लो, उसमें मेंशन होगा, ठीक है। तो इसी तरह से इसमें क्लिक करना है भाई, कोस वाले में, कोस वाले में भी वही खेल है, इसमें वन बाय ए चलता है, वन बाय ए मतलब वन बाय यहाँ पे है ना वन बाय ए, तो बोले तो वन बाय नाइन इंटू, सबसे पहले तो मेरे भाई यही देखूंगा मैं अंडर दी रूट, ठीक है, ए बोले तो नौ का अंडर दी रूट तीन, और बोले तो A plus B under the root बोले तो सोलह और नौ पच्चीस, तीन बटे पाँच टेन एक्स। सबसे पहले मैं ये देखूंगा, और फिर अगर ये सब में सेम है, किसी में पाँच बटा तीन मिलेगा, किसी में तीन बटे पाँच मिलेगा, ठीक है, तो जिसमें तीन बटे पाँच होगा उस पर क्लिक करके आगे चलूंगा। अगर वो भी सेम है और टेन एक्स है, टेन इनवर्स है, फिर मैं इसकी कैलकुलेशन करूंगा डायरेक्ट, ठीक है, कि वन बाय ए, ए की वैल्यू कितनी है, ए की वैल्यू है नौ, बी की वैल्यू, ए की वैल्यू कितनी है, हाँ ए की वैल्यू कितनी है नौ, और बी की वैल्यू कितनी है सोलह, तो ए की वैल्यू नौ है तो ये नौ रखा, यहाँ पे नौ का अंडर दी रूट तीन आ गया, सोलह और नौ पच्चीस का अंडर दी रूट पाँच आ गया, तो इसको मैंने सोल्व कर लिया एक बटे पंद्रह। तो भाई इस तरह से आपको चलना है। इंपॉर्टेंट रिजल्ट्स का खेल है इंटीग्रेशन कंप्लीटली। अगर आपको रिजल्ट्स पता है तो ये समझ लो आपकी आधी कहानी आपका कंप्लीट हो जाती है। सर ये DSSSB TGT में हेल्प करेगा? शर्मा जी हम पढ़ ही maximum DSSSB TGT UP TGT Lt grade ये इनमें ही हेल्प करेगा, ठीक है। चंडीगढ़ टीजीटी में भी हेल्प करेगा, मतलब कोई भी टीजीटी एग्जाम है अब एक्सेप्ट मान लीजिए कि जैसे KVS टीजीटी है, एनवीएस टीजीटी है, उनमें इसका थोड़ा कम पोर्शन आता है KVS टीजीटी में और emrs TGT में, ठीक है, बट एनवीएस में अच्छा खासा आता है, ठीक है, यूपी टीजीटी में अच्छा खासा आता है, वो सारी चीज़ें होती है। तो DSSSB के ही रिगार्डिंग हमने ये कंप्लीट कोर्स लॉन्च कर रखा है वैसे तो, ठीक है, जो और सब्जेक्ट्स को भी आरपीएससी, यूपी, उत्तराखंड, बिहार सबको कवर करेगा, ठीक है, ऑलमोस्ट आपका सिलेबस। देखिए नेक्स्ट ट्रिक क्या है, नेक्स्ट ट्रिक आपके सामने है, रिजल्ट है, इंपॉर्टेंट रिजल्ट है, ये बना रखे हैं, ठीक है, ये आपको बुक्स में रिजल्ट नहीं देखने को मिलेंगे, अपना पीडीएफ डाउनलोड कर लेना टेलीग्राम से, ठीक है। देखो देख नीचे क्या होगा, x, x की पावर एन प्लस वन, इस तरह का आपको फॉर्मेट एग्जैक्ट देखने को मिलेगा, ठीक है। मैंने जैसे आपको बताया 25 इंपॉर्टेंट रिजल्ट्स होते हैं, 25 टाइप होते हैं, 25 में से 20 रिजल्ट आपको एग्जैक्ट याद होने चाहिए, तो आपका ऑलमोस्ट इंटीग्रेशन हो जाता है कंप्लीट।
तो आपको क्या करना है, वन बाई एन करना है, लॉग एक्स की पावर एन अपॉन एक्स की पावर एन प्लस वन। पहले तो वन बाई एन जितनी पावर दे रखी है उसको नीचे लाओगे वन बाई एन, फिर करोगे एक्स की power n as it is ऊपर, फिर नीचे एक्स की पावर एन और फिर प्लस वन। देखिए जैसे इस तरह का क्वेश्चन आपको एग्जाम्पल मैंने दिया है, ये आपको एग्जाम्पल आपके सामने है, एक्स इंटू एक्स की पावर ग्यारह प्लस वन। तो एन कंपेरिजन करोगे तो आप देखोगे एन की वैल्यू कितनी है, एन की वैल्यू है ग्यारह। तो जिस ऑप्शन में एक बटा ग्यारह देखने को मिलेगा, एक बटा ग्यारह देखने को मिलेगा, वही मेरा आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगर सभी ऑप्शन में एक बटा ग्यारह है तो फिर वही एक्स की पावर जो ग्यारह है वो एज इट इज, वो एज इट इज, उसमें एक, यही आपका डायरेक्ट रिजल्ट है, ठीक है। तो बस इसी तरह यहाँ ग्यारह की जगह बीस भी हो सकता है, ग्यारह की जगह उन्नीस भी हो सकता है, ग्यारह की जगह एक सौ पच्चीस भी हो सकता है, कुछ भी यहाँ पर ग्यारह की जगह देखने को आपको मिल सकता है, बट फॉर्मेट यही रहेगा, ठीक है, आपके इंपॉर्टेंट रिजल्ट का। देखो जैसे इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स है, you into we जिसका हम कहते हैं, जब दो जैसे डिफरेंशिएशन में you into we rule होता है, ऐसे ही इंटीग्रेशन में भी नहीं, ये इलेवन ट्वेल्थ का इंटीग्रेशन चल रहा है आराध्या, तो ये टीजीटी में भी काम आता है मोस्ट इंपॉर्टेंट, और पीजीटी में भी। आ, खन्ना जी आपका सिलेबस विद इन मंथ हो जाएगा, ठीक है, पर पैरेलली आपको दो चीज़ें पढ़नी है ना, लवी सर करा रहे हैं वो करना है, और खाली मेरे से नहीं हो रहा, इसलिए मैंने लवी सर की हेल्प ली थी कि आधे आधा एक दो ग्रेजुएशन का टॉपिक और एक दो ट्वेल्थ का टॉपिक, ट्रिग्नोमेट्री वो कराएंगे, ट्रिग्नोमेट्री मैंने यहाँ नहीं करा रहा, ट्रिग्नोमेट्री उस चैनल पे होगा लवी मैथ्स पे, और एक ग्रेजुएशन का टॉपिक लीनियर अलजेब्रा या मॉडर्न अलजेब्रा में से या कॉम्प्लेक्स एनालिसिस में से एक उनको मैं दे दूंगा। तो दो चैप्टर वहाँ और दो चैप्टर यहाँ, आपका विद इन मंथ सिलेबस हो जाएगा, ठीक है। RPSC 2nd grade में भी बहुत इंपॉर्टेंट है। हाँ हार्ड आता है चेतन, क्योंकि उसका लेवल ग्रेजुएशन का पोर्शन ज़्यादा है उसके अंदर आरपीएससी में, ठीक है, और ग्रेजुएशन का करेंगे भाई अभी, ठीक है। तो you into we का होता है, हम you into we का करते हैं, दो फंक्शन आपको दिए होते हैं फर्स्ट और सेकंड। बात ये होता है फर्स्ट किसको माने सेकंड किसको माने, तो इस फॉर्मेट के अंदर आपको ये पता होना चाहिए। अगर जैसे इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन और लॉगरिथमिक फंक्शन आ रखे हैं, तो पहला फंक्शन इनवर्स का मानोगे ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन को, और दूसरा फंक्शन मानोगे लॉगरिथमिक फंक्शन को, ठीक है। हो सकता है कि इनवर्स वाले के साथ आपका एक्सपोनेंशियल आ जाए, तो पहला इसको मानोगे दूसरा इसको मानोगे, तो मतलब इस सीरीज में हो, ठीक है। जैसे कि मान लो ट्रिग्नोमेट्री आ गया और एक्सपोनेंशियल आ गया, तो पहला ट्रिग्नोमेट्रिक दूसरा एक्सपोनेंशियल। मान लो पहला एल्जेब्रिक आ गया एक्स स्क्वायर और दूसरा एक्सपोनेंशियल आ गया ई की पावर एक्स, तो इस सीरीज के अंदर आपको नंबरिंग करनी है पहला दूसरा, ठीक है। तो देखिए क्या करते हैं।
पहला as it is u as it is, v का इंटीग्रेशन, ठीक है। और ये फॉर्मेट ना एज इट इज रहता है, v का इंटीग्रेशन वाला, यहाँ पर भी v का इंटीग्रेशन वाला, ठीक है। बस इस u को डिफ्रेंशिएशन और मिल जाता है du by D x, और कंप्लीट का इंटीग्रेशन हो जाता है, ठीक है। ये होता है इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स, पहला पार्ट और दूसरे पार्ट का आपको जब प्रोडक्ट में दिए होते हैं इस सीरीज के अकॉर्डिंग, तो आप बाय पार्ट्स आप उनका इंटीग्रेशन करते हो। ये बिल्कुल बेसिक बेसिक चीज़ें हैं, ठीक है। सचिन होगी अब डेली क्लास होगी भाई, ठीक है। अच्छा, इसके ऊपर भी ट्रिक्स बेस है, ट्रिक्स आपको मैं करा देता हूँ, कंसेप्ट्स मैं आपको करा देता हूँ। है तो कंसेप्ट ही, बस उन्हीं की ट्रिक बना रखी है भाई कंसेप्ट्स की। देखिए क्या है, अगर आपको कोई फंक्शन इस तरह से देखने को मिले, x की पावर n, ये एल्जेब्रिक फंक्शन है, साथ में फंक्शन कोई दूसरा हो, और वो फंक्शन कौन कौन सा हो सकता है, वो ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन हो सकता है या एक्सपोनेंशियल फंक्शन हो सकता है, इन दोनों में से कोई भी फंक्शन हो सकता है। यहाँ पे ये एल्जेब्रिक फंक्शन आपको देखने को मिला x की पावर n, साथ में एफ एक्स देखने को मिले, और इस इन दोनों में से कोई हो, ट्रिग्नोमेट्रिक हो फंक्शन हो, मतलब साइन वगैरह, साइन कोस टेन वगैरह, या एक्सपोनेंशियल हो, ई की पावर एक्स वाली चीज़ें, ठीक है। तो जब ये चीज़ें आपको देखने को मिलती है इस फॉर्मेट में, तो आप उसका डायरेक्ट आंसर निकाल सकते हो। डायरेक्ट तो इसमें नहीं आता, थोड़ी कैलकुलेशन तो इसमें भी करनी पड़ती है, बट किस तरह से करते हैं वो देखिए। जैसे एग्जाम्पल मैंने दे दिया, एग्जाम्पल ये दे रखा है, ये एल्जेब्रिक फंक्शन हो गया, एक्स स्क्वायर, एक्स की पावर पाँच, एक्स की पावर दस, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। इनटू में या तो ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन मिलेगा या एक्सपोनेंशियल फंक्शन मिलेगा। यहाँ पर ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन देखने को मिला, तो आप दो लाइनें बनाएंगे। सबसे पहले डिफरेंशिएशन की लाइन बनाएंगे, ठीक है। तो जो दे रखा है एल्जेब्रिक फंक्शन एक्स की पावर एन वाला, वो एज इट इज लिखेंगे, फिर उसका डिफरेंशिएशन करेंगे एक्स स्क्वायर का टू एक्स, फिर से डिफरेंशिएशन करेंगे टू। कितनी बार करना होता है, जितनी बार, जब तक कांस्टेंट नहीं आ जाता तब तक करना होता है, ठीक है। जब तक कांस्टेंट नहीं आ जाता तब तक आपको करना होता है, ठीक है। अब यहाँ मान लो कि यहाँ की एक्स की पावर पाँच होती तो वो सिर्फ तीन स्टेप पे नहीं, वो पांच स्टेप पे, चार पांच स्टेप पे जाके खत्म होती है ना, ठीक है। तो इस टू का कितना हो जाएगा, जीरो, तो जीरो पे हमें रुक जाना है, कोई दिक्कत नहीं है। एक तो डिफ्रेंशिएशन की लाइन क्रिएट करनी है, एक इंटीग्रेशन की, इसकी इंटीग्रेशन की करनी है, है ना। अब इंटीग्रेशन की हम क्या करते हैं कि साइन थ्री एक्स का आप करोगे तो साइन का इंटीग्रेशन आप करोगे माइनस कोस एक्स होता है, और जो एक्स होता है उसका नीचे, चेन रूल में हमने यही पढ़ा है। जैसे डिफ्रेंशिएशन में हम ये करते थे कि साइन थ्री एक्स का क्या होता है कि कोस थ्री एक्स और थ्री एक्स का थ्री मल्टीप्लाई में आ जाता था, ठीक है। इंटीग्रेशन में इसका उल्टा है कि साइन थ्री एक्स का माइनस कोस थ्री एक्स और थ्री एक्स का थ्री नीचे आ जाएगा, ठीक है। ये वाली चीज़ हो गई।
ओके, फिर से इसका इंटीग्रेशन करना है, जितनी बार ऊपर किया इतनी बार ही करना है। तो कोस का sine x minus as it is रह जाएगा और फिर थ्री एक्स का तीन नीचे आएगा तो नौ बन जाएगा। फिर से साइन एक्स का माइनस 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 प्लस हो जाएगा और फिर से तीन का एक तीन नीचे आएगा, नौ तीन सत्ताईस बन जाएगा। इनको आपस में मल्टीप्लाई करके ऐड करके लिख दीजिए, आपस में मल्टीप्लाई कीजिए, ऐड करके लिख दीजिए, यही आपका आंसर होगा कि x square cos three x by three, x square cos three x by three, साथ में माइनस का साइन है। बस ये ध्यान रखना है, पहले वाले को प्लस, फिर अल्टरनेट चलना है, plus minus plus minus plus minus, इस तरह से चीज़ें चलनी चाहिए, ठीक है। अगर मान लो यहाँ पर x की पावर पाँच होती तो पहले हम यहाँ पे x की पावर पाँच लिखते, फिर पाँच एक्स की पावर चार लिखते, फिर यहाँ पर बीस एक्स की पावर तीन लिखते, फिर और आगे चलते बीस साठ एक्स स्क्वायर लिखते, वो बहुत सारी लंबी चीज़ें चलती, ठीक है। पर x की पावर तीन तक का ही सीन होता है, ज़्यादा लंबा चीज़ें चलती नहीं है। बट अगर आप ट्रेडिशनल मेथड से जाओगे तो उससे तो ये छोटा ही रहने वाला है, हर हालत में छोटा रहेगा, और उसमें आप फिर भी गलती कर दोगे, इसमें गलती ना भी हो, क्योंकि बहुत कम चीज़ें निकालनी पड़ रही हैं। एक चीज़ उठाई उसके डिफ्रेंशिएशन कर दिए, दूसरी चीज़ उठाई उसके इंटीग्रेशन कर दिए, जितनी बार डिफ्रेंशिएशन किए थे आपस में मल्टीप्लाई किया और ऐड कर दिया, बस यही आपका आंसर है, ठीक है। सर आपकी क्लास के बाद DSSSB के पी वाई क्यू कर ले, काफ़ी होगा। DSSSB के पी वाई क्यू भी करने हैं साथ साथ में, फिर वाई सी टी की पब्लिक वो भी कराऊंगा, टाइम मिला तो यार आर डी शर्मा का भी थोड़ा रिवीजन कराएंगे, तो बहुत सारी चीज़ें कराएंगे करेंगे, काफ़ी चीज़ें अब आपकी लाइन में लगी हुई हैं, करेंगे, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट रिजल्ट है भाई। ओके, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट रिजल्ट है आपका क्वाड्रेटिक का। देखिए ज़रा, क्वाड्रेटिक का कंसेप्ट भी बताता हूँ और ट्रिक भी बताता हूँ। देखिए किस किस तरह से जब आपको क्वाड्रेटिक का इंटीग्रेशन, जब क्वाड्रेटिक इक्वेशन आपको डिनोमिनेटर में दी हुई मिलेगी और उसका इंटीग्रेशन करना होगा। एक तो डायरेक्ट रिजल्ट है, डायरेक्ट रिजल्ट ये कहता है कि ये याद रखो, दो बटे under the root four A C minus B square, क्या है four A C minus B square, direct आप ये याद रखो, into tan inverse A x square plus B x plus C का differentiation upon under the root four A C minus B square plus C. और ये कब बनता है ये रिजल्ट, जब आपके four A C minus B square greater than zero हो। एक तो ये डायरेक्ट रिजल्ट है। दूसरा, जब आपको अगर डायरेक्ट रिजल्ट याद नहीं है तो फिर आपको इसको परफेक्ट स्क्वायर बनाना पड़ेगा, तब आंसर आएगा। दोनों ईजी है, कोई भी आप याद रख सकते हो। मैं हमेशा ये याद रखता था कि भाई देखो ये तो निकालना पड़ेगा ही, ठीक है, अगर रिजल्ट याद रखना है तो बस इसकी हेल्प से ऑप्शन क्लिक हो जाते हैं, four A C minus B square. Example देखो जरा, जैसे ये एग्जाम्पल है, इसका हमें इंटीग्रेशन करना है x square minus six x plus thirteen का। अब एक्स स्क्वायर आप इसका इंटीग्रेशन करते हो, पहले तो ये देखोगे four a c minus b square देख लो एक बार, फोर ए सी तेरह चौक बावन माइनस बी स्क्वायर बोले तो बावन माइनस छत्तीस बोले तो सोलह, सोलह का अंडर द रूट चार। तो मैं सीधा जाता इसके टेन इनवर्स की ब्रैकेट में और नीचे देखता, यहाँ पे आपको चार देखने को मिलता है, ठीक है। तो दो बटे चार बोले तो एक बटा दो, यहाँ पे दो बटे चार बोले तो एक बटा दो, जिस ऑप्शन में भी एक बटा दो होगा मैं उसको क्लिक करके चल पड़ूंगा, सिर्फ इतनी सी बात। अगर मान लो काफ़ी ऑप्शनों में एक बटा दो है तो फिर आप टेन इनवर्स साथ में क्या करते हैं, a x square plus b x plus c का आप क्या करते हैं, डिफ्रेंशिएशन करते हैं। तो इसका डिफ्रेंशिएशन करोगे, एक्स स्क्वायर का क्या हो जाएगा two x minus six x का क्या हो जाएगा माइनस सिक्स और तेरह का जीरो। तो यहाँ से दो कॉमन लेंगे तो दो एकम दो, दो दूनी चार, ये दो से तीन पे कटेगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्या देखने को मिला, यहाँ पर आपको टू देखने को मिला, ठीक है। तो ये आपसे यहाँ से भी डायरेक्ट रिजल्ट आपको देखने को मिल सकता है अगर आप इसको डायरेक्ट याद रख पाए तो। अगर डायरेक्ट याद ना रख पाए तो फिर आपके लिए ये कंसेप्ट है, आप इसको परफेक्ट स्क्वायर बनाएं। और पर ये भी इजी है, ऐसा नहीं है ये बहुत ज़्यादा थोड़ा सा टिपिकल फॉर्म लगती है, बट जिसकी कैलकुलेशन अच्छी है ना, मैं इसको इसलिए याद रखता था कि इसकी कैलकुलेशन मेरी ठीक थी, अच्छी थी भगवान जी की दया से, तो मेरे को ये कैलकुलेट करने में four a c minus b square under the root within मतलब टू टू थ्री सेकेंड में कर लेता कल, तो फिर उसमें बहुत ईजी हो जाता है आपके लिए ये वाला रिजल्ट याद रखना। बट अगर आपकी कैलकुलेशन फास्ट नहीं है तो इसमें रिजल्ट में आप बहुत ज़्यादा टाइम लगा दोगे, तो फिर आप परफेक्ट स्क्वायर बनाए। वैसे तो अगर कैलकुलेशन ख़राब है ही तो फिर परफेक्ट स्क्वायर भी नहीं बनेगा, ये भी हो सकता है। देखो भाई, तो कैलकुलेशन के ऊपर तो डेली टाइम देना ही चाहिए, है ना। तो देखो दूसरा तरीका क्या है, दूसरा तरीका है परफेक्ट स्क्वायर बनाओ। तेरह को तोड़ लिया नौ और चार के अंदर, तो ये परफेक्ट स्क्वायर बन गया ए की दो प्लस बी की दो। अब नौ और चार में ही क्यों तोड़ा, क्योंकि मुझे पता है स्क्वायर बनाना है, तो स्क्वायर नौ का बन जाएगा, तीन का स्क्वायर है ना, ए की दो तो बी की दो माइनस दो ए बी, ये हमारा स्क्वायर बन गया एक्स माइनस तीन का होल स्क्वायर, और चार को लिख दिया टू स्क्वायर, ठीक है। तो परफेक्ट स्क्वायर में तोड़ दिया परफेक्ट। अब हम ये बात जानते हैं, ये ऊपर फॉर्मूला पढ़ाया है मैंने आपको कि one by x square plus a square का इंटीग्रेशन होता है one by a tan inverse x by a. तो इस फॉर्मूले का यूज कर दिया कि one by x square plus a square, x square की जगह दे रखा है एक्स माइनस तीन का होल स्क्वायर और ए स्क्वायर की जगह दे रखा है टू स्क्वायर। तो इस फॉर्मूले की हेल्प से मैंने यहाँ पे रिजल्ट लिखना स्टार्ट किया। वन बाय ए बोले तो वन बाय टू, क्योंकि ये था ना ए, इसमें यहाँ से लिया गया है, जिसका स्क्वायर है वो ए लिया गया है, तो टू का स्क्वायर है तो यहाँ से टू आ गया। टेन इनवर्स फिर क्या है एक्स बाई ए, जो ये वाला है इसको एक्स बोला गया है, तो इस बटे में ये एक्स माइनस तीन बटे में दो। तो आप आप भाई आप कंप्लीट स्क्वायर बना, परफेक्ट स्क्वायर बना के भी कर सकते हो और आप डायरेक्ट इस रिजल्ट भी याद रख सकते हो। ये आपकी चॉइस है कि आप किस तरह से आप इसको क्लिक कर पाते हो, ठीक है। पर मैं ये मानता हूँ जीतेगा वही जिसको रिजल्ट ज़्यादा याद होंगे, ठीक है। सो उसकी स्पीड उसी की ज़्यादा होगी जिसको रिजल्ट याद होंगे, ठीक है। कंसेप्ट से करने लगे तो मैं यही सजेशन दूंगा, इन क्वेश्चंस को कंसेप्ट से छोड़ देना, क्योंकि कंसेप्ट से मेरे दोस्त ऐसा है सौ तक पहुंच नहीं पाएगी गिनती। लास्ट में अगर मान लो तुम्हें दस से बारह आपकी पेडागोजी के क्वेश्चन है वो छूट जाएंगे इस चक्कर में, क्योंकि एक क्वेश्चन इंटीग्रेशन का पाँच मिनट ले लेगा, सात मिनट ले ले। तो कंसेप्ट से करना बहुत छोटा मोटा क्वेश्चन है, कंसेप्ट से कर लो, बट अगर बढ़िया कॉम्प्लेक्स क्वेश्चन सामने आया हुआ है तो उसको कंसेप्ट से उसको स्किप करने में ज़्यादा भलाई है। इन केस अगर आपकी प्रैक्टिस अच्छी है तो भाई करो, ठीक है। हाँ, रिजल्ट तो करने पड़ेंगे भाई चेतन, ये तो मैं बताता नहीं हूँ <laughs> इसलिए ये रहस्यमयी बातें हैं, ये उजागर कर दी तो फिर नौकरी छूट जाएगी। <laughs> ठीक है, जिस दिन मैं नौकरी छोड़ दूंगा उस दिन बता दूंगा, ठीक है। चलिए देखिए जरा नेक्स्ट रिजल्ट आपके सामने है। नेक्स्ट रिजल्ट क्या कहता है, इस तरह के चार में से कोई भी फॉर्मेट आपको देखने को मिल सकता है कि जीरो से पाई बाय टू लिमिट होगी, sine a sine a x upon sine a x cos x. ये ध्यान रखना कि जीरो से पाई बाय टू है, जीरो से पाई बाय टू, जीरो से पाई बाय टू, जीरो से पाई बाय टू, ठीक है। ऊपर साइन है तो साइन और कोस साथ में मिलेंगे सेम पावर के साथ, ए ए। कोस है तो भी साइन और कोस साथ में मिलेंगे, ए ए। टेन है तो टेन के साथ कोट का जोड़ा होता है, तो टेन ऊपर है तो टेन और कोट, सीकेंट है तो सीकेंट और कोसिकेंट, आपको इनके जोड़े आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। पावर सेम होनी चाहिए, मतलब साइन स्क्वायर एक्स है तो नीचे sine square x plus cos square x होना चाहिए, कोस क्यूब एक्स है तो sine cube x plus cos cube x होना चाहिए, टेन की पावर चार एक्स है तो टेन की पावर चार एक्स प्लस कोट की पावर चार एक्स होना चाहिए, और लिमिट होनी चाहिए जीरो से pi by two. Direct result है, पाई बाय फोर, फोर आंसर होगा इन चारों का। इन चारों का रिजल्ट क्या होगा, पाई बाय फोर, बिल्कुल। Next one, when linear factors are given in denominator. अगर डिनोमिनेटर में कभी लीनियर फैक्टर्स दिए जाए, जैसे कि मैं ये बोल दूं कि x minus one, x plus two, x minus three, ये लीनियर फैक्टर्स हैं। डिनोमिनेटर में जब भी लीनियर फैक्टर दिए जाते हैं तो हम क्या करते हैं, ऊपर ऐसा ही कुछ दिया मिल सकता है, जैसे टू एक्स प्लस थ्री, ये आपको क्वेश्चन देखने को मिल गया। तो आप इस तरह के क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे, यहाँ पर मैंने लिख दिया है get value of x from the factors. X की वैल्यू ले लो फैक्टर्स से, x माइनस वन को जीरो पुट करोगे तो x की वैल्यू कितनी आएगी, वन। X प्लस टू को जब जीरो के इक्वल पुट करोगे तो x की वैल्यू कितनी आएगी, minus two. X minus three को जब जीरो के इक्वल पुट करोगे तो x की वैल्यू कितनी आएगी, तीन। तो तीनों की <coughs> वैल्यू पुट करनी है। जब x की वैल्यू वन आई, यहाँ से x की वैल्यू वन आई, तो इस ये जो बचे हुए हैं सब में एक एक पुट कर दो, दो गुना एक जमा तीन, फिर यहाँ पे एक, यहाँ पे एक, जो इसको छोड़ के सब सभी जगह एक पुट किया, ठीक है। और साथ में क्या कर दिया, क्या अटैच करना है, logarithm of x minus one, ये अटैच करना है। Attach logarithm of the same factor, जिस फैक्टर से x की वैल्यू ली है वो आपको लॉगरिथम में अटैच करना है। इसके साइड में यहाँ क्या आएगा, जब x की वैल्यू वन पुट कर दोगे, जैसे ये है दो गुना एक <clears throat> पाँच बटे ये आ गया तीन गुना माइनस दो माइनस पाँच बटे छः, माइनस पाँच बटे छः into logarithm of x minus one, इस तरह ये आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो ये कहानी है कि भाई जब यहाँ से x की वैल्यू माइनस टू निकाल ली, ठीक है, तो इस माइनस टू को आप थोड़ा सा छिपा ले, छिपा लो, माइनस टू इन तीनों में पुट कर दो, ठीक है, और logarithm of x plus two बाद में यहाँ पे रख दो। तो ये चीज़ है, बस आज के लिए इतना ही है और काफ़ी हो गया आज के लिए, लगभग है ना सवा घंटे की आपकी क्लास हो गई। तो ये रिजल्ट्स हैं, इंपॉर्टेंट रिजल्ट्स हैं, और बाकी रिजल्ट्स आपको नेक्स्ट क्लास में कराऊंगा। ये सारे इंपॉर्टेंट रिजल्ट्स आप अपने telegram group से, Shanky Maths से आप डाउनलोड कर सकते हो। ये रिजल्ट्स आपके ऑन द टिप्स होने चाहिए। रिजल्ट्स याद करने का तरीका है कि आप अपनी वैल्यूज पुट कर, करो, ठीक है। जैसे ये वाला मैं इस रिजल्ट को याद करने का तरीका है कि साइन थ्री एक्स की जगह साइन टू एक्स पुट कर लो, कोस एक्स कर लो और फिर इस रिजल्ट को बनाओ। इस तरह से जब आप रिजल्ट बनाते हो तभी आपको वो रिजल्ट्स याद होते हैं। नौ और सोलह की जगह पच्चीस और उनचास लेके चल पड़ो, ठीक है, अठ चौंसठ लेके चल पड़ो। तो इस तरह से ए और बी की वैल्यू चेंज करके जब बनाओगे तभी आपको ये रिजल्ट्स याद होंगे। जैसे यहाँ पर ए बी सी डी है तो इनकी जगह वैल्यू चेंज कर दो, दो तीन तीन पाँच लिखा है, तीन चार पाँच छः, और फिर इस रिजल्ट बना के देखो। तो इस तरह से आप इन रिजल्ट्स को याद रख सकते हो बड़ी आसानी से। एक एक दो दो एग्जाम्पल बनाओगे तो आपको ये ध्यान में रह जाएंगे। मैं तो इसी तरह से रिजल्ट को याद रखता था और मेरा तो पेपर हो जाता था, ठीक है। अब आपकी क्लासेस रहेंगी, ठीक है, तो आप निश्चिंत रहिए, आपकी क्लासेस अच्छे से कंटिन्यू होंगी अब, ठीक है। DSSSB TGT का बना रखा है नया मैंने complete folder DSSSB TGT का बना हुआ है, आप देख सकते हो वहाँ पे।
पूरी प्लेलिस्ट DSSSB की बनी हुई है। हाँ, अब, अब अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो आप एक बार पूछ सकते हो, फिर टाटा बाय बाय करते हैं। पूछिए। हाँ पुनीत जी, मैं बिल्कुल पूरी कोशिश करूँगा कि अब आपकी क्लासेस कंटिन्यू हो, ठीक है। खाना खा के आ जाओ दोबारा। <laughs> अरे हो जाएगा यार, इतना क्लास लिख दो 1 2 3 लिखा हुआ है, आप जो टाइटल के अंदर प्लेलिस्ट देखोगे तो आपको देखने को मिल जाएगा। अभी बाकी मैं दिखा भी देता हूँ, I think playlist वगैरह सारी चीज़ें दिखा देता हूँ। चलो मैं आपको यहाँ पर आप जाओगे, यहाँ तो हम लाइव चल रहे हैं फ़िलहाल, और ये लाइव चल रहे हैं हम, और ये प्लेलिस्ट का सेक्शन है। ओहो गड़बड़ हो गई, वीडियो चल गई, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखने को मिलेगा प्लेलिस्ट का सेक्शन, और प्लेलिस्ट वाले सेक्शन में आपको देखने को मिलेगी DSSSB tgtmaths। ये 67 वीडियोस आपको देखने को मिल रही है। व्यू फुल प्लेलिस्ट ये आपको देखने को मिलेगी। ये सॉर्ट कर देते हैं, यहाँ पे सॉर्ट आके किसी को ऊपर नीचे देखने को मिले तो ये कर लेना डेट एडिट न्यूएस्ट लो, ठीक है। अब आपकी ये पूरी की पूरी अरेंज हो गई है, ठीक है। अभी तक जितने भी आपकी मैंने पढ़ाई है आपको डे वाइज हो गया है। आज डे 62 चल रहा है, 61, 60, 59, 58, अब 57, ये डे वाइज हो गई है अभी, ठीक है। आपको ये डे वाइज देखने को मिल जाएगी डे 1 से। प्रैक्टिस के लिए यार यूथ कंपटीशन की बुक फॉलो कर सकते हो, DSSSB के PYQ कर लो, यूपी के कर लो, वही आप कर सकते हो। करेंगे पॉलिनोमियल का करा, लवी सर कराएंगे। देखो इसलिए मैंने आपको बोला था कि दो बंदे आ, आपका सिलेबस कराने को लगे हुए हैं तो आप कंप्लीट कर लोगे, आपका सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा। आप सर्च करोगे Lavi maths, L A V I M A T H S, Lavi maths, free है आपका, ऐसा कुछ नहीं है कुछ आपसे पैसे ले रहे हैं, कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट ही करा रहे हैं सर। तो यहाँ लवी मैथ्स पे आप जाओगे तो यहाँ पर सर ने प्लेलिस्ट बना रखी है, और इस प्लेलिस्ट में आप DSSSB common paper 1 की जो आपका सिलेबस चल रहा है कॉमन पेपर 1 का, चंडीगढ़ टीजीटी का और मैथ और रीजनिंग का दोनों करवा रहे हैं सर। लवी सर ही कराएंगे आपका, दो चैप्टर मैं उनको दे रहा हूँ, एक तो ट्रिग्नोमेट्री वो कराएंगे और साथ में आपका एक ग्रेजुएशन का टॉपिक कराएंगे मॉडर्न अलजेब्रा और लीनियर अलजेब्रा में से। तो दो टॉपिक सर कराएंगे, दो टॉपिक मैं कराऊंगा, आपका सिलेबस बहुत जल्दी कवर हो जाएगा, ठीक है।
तो टेंशन नहीं लेने का, हो जाएगा सिलेबस। ओके, और वीडियो आप देख सकते हो, काफ़ी बेनिफिशियल है मुझे, मैं क्योंकि मैं तो आ, मैं, मुझे जो अर्थमेटिक का पोर्शन है बड़े भाई नहीं पढ़ा था। आप वीडियो देखोगे तो आपको पता लगेगा कि वाकई में बहुत बेनिफिशियल है। नंबर सिस्टम की दो वीडियो है, दो वीडियो में नौ दस घंटे साढ़े नौ घंटे की वीडियो है और काफ़ी बेनिफिशियल आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। ये वाली प्लेलिस्ट आप देख सकते हो। ओके, हाँ मैं कोशिश करूँगा सोनू कि अब डेली क्लास में, ठीक है। तरुण यार मैंने ग्रुप बनाया था एक, और उस ग्रुप में ऐसा हुआ कि फिर बच्चे आपस में ज़्यादा मैसेज करने लग गए, फिर वो बच्चों के मेरे पास मैसेज आते हैं, तंग कर रहे हैं तंग कर रहे हैं, मैं डिलीट कर दिया, ठीक है। इसके बारे में आज़ाद पता करके बताता हूँ। पुनीत यार मैंने एक वीडियो बनाई थी है ना, पार्ट वन की कैसे तैयारी करें, एक बार उसको देखो एक बार, है ना, वो आपके लिए। सर यस सर बहुत अच्छा पढ़ाते हैं लवी सर भी। अब मैं वही तो कह रहा हूँ, आप पढ़ोगे ना इनसे तो आपका एक ऐसे टीचर्स आपको मिलेंगे जो एक चैप्टर में दस दस पंद्रह पंद्रह बीस बीस दिन लगा देते हैं। इन्होंने देखो दो दिन में नंबर सिस्टम, दो दिन में रेशियो एंड प्रोपोर्शन, दो तीन दिन में मेंसुरेशन की एल्जेब्रा, दो दिन में, मतलब लंबी लंबी क्लासेस लेके बहुत जल्दी आपके एग्जाम के अकॉर्डिंग बहुत करवा रखा है। मतलब विद इन टाइम अगर आप करना चाहते हो ना तो आप सीरियसली, मैं इसलिए नहीं आपको रिकमेंड कर रहा कि बड़े भाई हैं, बट मैं इसलिए रिकमेंड कर रहा हूँ क्योंकि मैंने इनका कंटेंट देखा है, ठीक है, क्योंकि मैं इनसे पढ़ा हूँ, इन्होंने मुझे पढ़ाया है, तो इसलिए मेरे को इनका कंटेंट पता है। आप आप देखोगे ना वाकई में आपको बहुत बेनिफिट होगा, कम टाइम में ज़्यादा रिजल्ट यहाँ से मिल जाएगा। आराध्या, ये जो ट्रिक्स है ना, इनके रिजल्ट्स आपको बना बना के खुद याद करने हैं, ये आपको ना डायरेक्ट आपके एग्जाम में हेल्प करेंगे। ओके आ, यार नंबर देना तो दिक्कत हो जाएगी तरुण यहाँ पे, है ना। चलो भाई ठीक है, आज और कुछ पूछना है तो पूछिए, फिर आगे चलते हैं। तब तक के लिए बाय बाय टाटा करना पड़ेगा आपसे। कल फिर से आपसे मुलाकात होगी, डिफरेंशियल लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन कल मैं आपको कराऊँ, ठीक है। अरे हो जाएगा श्याम, पीछे नहीं हटाऊं भाई, मैं अपने वादे का पक्का हूँ। मैंने आपको कहा था सिलेबस पूरा कराऊंगा, फ्री ऑफ कॉस्ट कराऊंगा, तो मैं हूँ फ्री ऑफ कॉस्ट पूरा सिलेबस कराऊंगा। बात क्या है, अब मान लो मेरी तबीयत खराब हो गई, ठीक है, तो यार अब उसमें मैं नहीं आ सकता, क्या करूँ? आपको मैं कमज़ोर कमज़ोर नहीं लग रहा? तबीयत मेरी डाउन हुई है बीच में काफ़ी दिन, फिर मैंने जॉब चेंज करी तो उसमें डिपार्टमेंट में काफ़ी वर्कलोड था, तो चीज़ें चलती हैं यार, ऐसा नहीं है कि हाँ अगर मैं जॉब पे नहीं होता तो यार मैं डेली चाहे मेरे से पाँच घंटे की क्लास ले लो, मैंने केडी कैंपस वगैरह में पंद्रह बारह बारह घंटे लगातार पढ़ाया है। कभी किसी केडी कैंपस के टीचर से पूछना, सबसे ज़्यादा मैंने पढ़ाया लगातार कंटिन्यूसली बारह बारह घंटे, दस दस ग्यारह ग्यारह घंटे लगातार पानी पी के। हाँ तब इलेक्शन पे पड़ रहा है तभी तो इफेक्ट है। देखो मॉडर्न एल्जेब्रा और लीनियर एल्जेब्रा इन दोनों में से एक मैं सर को दूंगा, कॉम्प्लेक्स एनालिसिस मैं करा दूंगा, आ, या फिर ग्रुप थ्योरी वगैरह देखते हैं, जल्दी ही आपको देखने को मिलेगा। फिलहाल तो ये कंप्लीट कराने के बाद आपका एक डिफरेंशियल इक्वेशन की कल वीडियो कराने के बाद एक रियल एनालिसिस की, एक मैट्रिक्स स्पेस कंप्लीट कराऊंगा, उसके बाद आपका ग्रेजुएशन का फिर से स्टार्ट हो जाएगा। डेली जैसे रियल एनालिसिस पढ़ाया था ऐसे ही आपको वो पढ़ाऊंगा, बढ़िया मजा आ जाएगा, एकदम शानदार, लाजवाब, जबरदस्त। ठीक है, DSSSB वाला कोर्स प्रॉपर तरीके से कर दीजिए, बहुत दिक्कत हो रही है। क्या दिक्कत हो रही है बताओ भाई, क्या इश्यू क्या आ रहा है Rupesh? Pooja Pal most welcome dear. देखो सोनू ये नहीं बताता मैं, ऐसे चेंज होती रहती है, हर साल चेंज होती रहती है। अभी सातवीं जॉब में हूँ <laughs> तो हम चेंज करता रहता हूँ, जब तक आपका सिलेक्शन होगा तब तक एक और चेंज कर देंगे। तो जॉब तो मैं चेंज करता रहता हूँ, ऐसे ही एग्जाम बहुत दे रखे हैं, कोई रुकता नहीं है यूपीएससी के अलावा। ओके बिश्नोई जी देखते हैं। सचिन मैं देखता हूँ पता करके, गुप्त सूत्रों से पता लगाते हैं आपका एग्जाम कब तक हो सकता है। ठीक है, चलिए ठीक है, फिर कल मुलाकात होगी, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। आपका, आपके परिवार का, सबका स्वास्थ्य बना रहे, यही दुआ करता हूँ। फिर से आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, नमस्कार।